Hello everyone, welcome to all of you. So आज के इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम शुरू करने वाले हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग के या फिर आप कह सकते हो सिविल इंजीनियरिंग के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के बारे में, जिसका नाम है strength of material. तो strength of material को हम समझने की कोशिश करेंगे with the help of questions. हम जितने भी क्वेश्चंस आज तक GATE के exam में आए हुए हैं या फिर यूपीएससी इंजीनियरिंग सर्विसेज के exam में आए हैं या फिर आप कह सकते हो कि एसएससी JE वगैरह के exam में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, हर एक क्वेश्चंस को हम आ, समझेंगे, उसको सॉल्व करेंगे और उसके साथ में जितने भी कॉन्सेप्ट आएँगे उस कॉन्सेप्ट को हैंड टू हैंड हम कवर करने वाले हैं। ओके, सो हम इस लेक्चर को शुरू करते हैं। शुरुआत में अगर हम बात करें तो आ, सबसे पहला अगर हम आ, जो लेक्चर करने वाले हैं इसमें हमने GATE की कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, जो क्वेश्चंस आपके आज तक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आ चुके हैं एग्जाम्स में, लाइक जो मैकेनिकल का देखें या फिर सिविल या फिर प्रोडक्शंस की बात करें तो उसमें क्वेश्चंस आए हुए क्वेश्चंस हैं। तो उन क्वेश्चन को वन बाय वन अपन डिस्कस करने की कोशिश करेंगे और उस क्वेश्चंस के साथ में आने वाले कॉन्सेप्ट को भी हम कवर करते जाएँगे। Okay, so let's start. First question अगर हम देखें कि ये पहला क्वेश्चन कहता क्या है, इस क्वेश्चन को पहले हम समझने की कोशिश करेंगे। जब आपको ये क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, ठीक है, तो इससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो भी क्लियर हो जाएगा। ओके, सो क्वेश्चंस के थ्रू कॉन्सेप्ट को समझना ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि आप अगर किसी कॉम्पिटिटिव exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको आइडिया होना चाहिए कि किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। वरना बुक्स की बात किया जाए तो इतनी मोटी मोटी बुकें होती हैं जिसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट दिए रहते हैं, लेकिन हर एक कॉन्सेप्ट जो होता है ना वो आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता है। तो अगर आप क्वेश्चंस देखोगे तो क्वेश्चंस की हेल्प से आप कॉन्सेप्ट को समझोगे तो ज़्यादा आसान होगा कि आप जब भी किसी बुक को पढ़ोगे तो आप एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में लेकर के जाओगे खुद को, ठीक है, जहाँ से आपके एग्जाम्स ओरिएंटेड क्वेश्चंस बन रहे होंगे, ना कि आप नॉर्मली कोई भी कन्वेंशनल क्वेश्चन लेकर के बैठ गए जो किसी exam में पूछे नहीं जाते हों। सो हम शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। आपको डिफरेंस पता चलेगा जब आप क्वेश्चंस को करना शुरू करोगे और उसके साथ में जो आए हुए कॉन्सेप्ट हैं उसको समझने की कोशिश करोगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है, पहले क्वेश्चंस को अपन समझते हैं। बोला a steel bar of 40 cross 40 mm, देखो ये स्क्वायर बार है, ठीक है, जिसका आपको जो एरिया दिया हुआ है, आप यहाँ से एरिया निकालोगे, cross section is subjected to an axial compressive load. क्या बोल रहा है, एक एक्सियल कंप्रेसिव लोड लग रहा है जो कि 200 किलो न्यूटन का है। If the length of the bar is 2 metre, modulus of elasticity is 200 gigapascal, then the elongation of the bar will be what. देखो सबसे पहले ना अपन इस क्वेश्चन को समझने से पहले इसका जो कॉन्सेप्ट है उसको समझते हैं कि कहना क्या चाह रहा है। क्वेश्चन देखते हैं आपके पास में। देखो इन्होंने क्वेश्चंस को जैसे बोला है कि उसी डायरेक्शन में अपन इसको हैंडल करने की कोशिश करते हैं। बोला है कि ये एक स्क्वायर सेक्शनल बार है, मतलब ये जो है ना स्क्वायर सेक्शनल बार है जो जिसका जो क्रॉस सेक्शनल डायमेंशंस की बात करें तो ये 40 mm है। This is also 40 mm, ठीक है। Subjected to an axial compressive load. Axial compressive load, देखो कंप्रेशन का मतलब क्या होता है कि जो लोड लग रहा होगा उसको प्रेस करने की कोशिश करेगा और फाइनली अगर देखोगे तो इसके जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो क्लोज आने की कोशिश कर रहे होंगे, ठीक है। तो एक्सियल कंप्रेसिव लोड लगा हुआ है P, that is equal to 200 kilo newton. तो कंप्रेशन हो रहा है तो इस डायरेक्शन में भी 200 किलो न्यूटन, ठीक है। और लेंथ दे रखा है कितना, 2 मीटर। आपके पास में क्या दे रखा है, 2 मीटर लेंथ दे रखा है। मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ई की अगर अपन बात करने जाएं तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होता है आपका, this is given 200 giga pascal, ठीक है। तो अब पूछ रहा है कि इसमें एलोंगेशन, एलोंगेशन क्या कह सकते हो, अगर ये कंप्रेसिव लोड में है तो ये कॉन्ट्रैक्शंस देखने को मिलेंगे, लेकिन ये केवल मैग्नीट्यूड की बात की-, किया है तो आप इसमें पॉजिटिव निगेटिव साइन के बारे में बात नहीं करने वाले हो। तो ये क्या बोल रहा है कि आपके पास एक स्पेसिमेन रेक्टेंगुलर ब्लॉक है जिसमें आपने 200 किलो न्यूटन से कंप्रेस किया है, ठीक है, जिसका क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन 40 एम एम, 40 एम एम जो है आपका एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक है। तो इसमें लगने वाले फाइनली क्या कॉन्ट्रैक्शंस आएगा इसके बारे में बात कर रहा है। तो I hope ये क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। तो अब आप देखो इस पे लगने वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, आपके पास में लाइक ये, अ, 2 मीटर लेंथ का था बार, आपने इसको कंप्रेस किया तो इसके जो मॉलिक्यूल्स क्लोज आएंगे, जब मॉलिक्यूल्स क्लोज आएंगे तो इसमें कुछ कॉन्ट्रैक्शंस देखने को मिलेंगे। तो उस कॉन्ट्रैक्शंस जो देखने को मिलेंगे उसके लिए जो फार्मूला होता है ना, उस फार्मूला को अपन, अ, देखेंगे तो क्या होता है, नॉर्मल फार्मूला बिल्कुल, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें अपन को क्या मिलता है, this is, uh, P L divided by A into E, ठीक है। आपके पास में लोड दिया हुआ है कितना, 200, ठीक है, किलो न्यूटन में है तो इसको टेन टू दी पावर 3 से मल्टीप्लाई करके न्यूटन में बना लेंगे। आपके पास में लेंथ दिया हुआ है 2 मीटर, और आप ये देखो अगर आप SOM को डील कर रहे हो ना तो कोशिश किया करो कि जो आप मीटर जो दिया रहता है उसको एमएम में कन्वर्ट करो। एमएम में लेकर के अगर आप क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे तो फाइनल जो रिजल्ट आता है ना वो कहीं ना कहीं एमएम वगैरह में कॉन्ट्रैक्शन पूछेगा, क्योंकि आप टू, 2 मीटर का एक रॉड है उसमें कॉन्ट्रैक्शन मीटर में तो देखने को नहीं मिल सकता है ना। तो आप कोशिश किया करो कि उसको एमएम में कन्वर्ट कर लिया करो, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि 2 मीटर, तो मतलब अगर इसको अपन एमएम में कन्वर्ट कर लेते हैं तो ये 2000 एमएम हो जाएगा। क्रॉस सेक्शनल एरिया दे रखा है, लाइक ये क्रॉस सेक्शन दे रखा है, तो इसकी एरिया निकालने जाओगे तो 40 क्रॉस 40। मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ई दिया हुआ है, तो अब देखो ई जो है giga pascal, giga pascal like 1 giga pascal होता है ten to the power 9 pascal, या you can say newton per metre square. अगर आप इसको न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में कन्वर्ट करना चाहोगे तो metre ten to the power 6 हो जाएगा, ऊपर लेकर के जाओगे तो माइनस में आएगा, तो ये आपके पास <clears throat> ten to the power 3 newton per M M square बन जाएगा, ठीक है। तो आप इसकी अगर अपन बात करें, इसको एम एम में लेकर के अगर सॉल्व करोगे तो 200 multiply by ten to the power three, ठीक है। अब इसको अपन को सॉल्व करना है। जब आप इसको फाइनली अगर आप इसको <clears throat> with the help of calculator solve करके देखोगे तो आपको जो आंसर देखने को मिलेगा that is going to be 1.25 mm। मतलब आपने क्या देखा, क्वेश्चन था, क्वेश्चन दिया हुआ था कि एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक है, उस रेक्टेंगुलर ब्लॉक जो है वो 2 मीटर, अ, लेंथ का है, जिसपे एक कंप्रेसिव लोड लग रहा है 200 किलो न्यूटन का, ठीक है। तो उस लोड को लगा रहे हो तो उसके बाद में जो फाइनल आपके पास ये ब्लॉक में जो कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलेगा वो कितना देखने को मिलेगा, तो आपके पास ये फार्मूला था पी एल ओवर ए ई। आपने यहाँ से वैल्यूज़ को पुट किया, जब आप फाइनली जब सारे डेटा को एमएम में लेकर के र-, रखे हो तो आंसर जो होगा वो आपका एमएम में आएगा। अगर एमकेएस यूनिट में लेके आओगे तो मीटर में आएगा, तो बाद में उसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। That is going to be answer 1.25 mm। Okay, so hope आपको ये पहला क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो देखो GATE में, अ, आपको लगता है कि बहुत सारे बहुत टफ टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। जब आप कॉन्सेप्ट को देखोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो GATE है वो काफ़ी बेसिक फंडामेंटल क्वेश्चंस को उठाता है। अगर आपका फंडामेंटल क्लियर है तो ईजिली आप क्वेश्चन को टैकल कर सकते हो। अगर आप बहुत सारे कन्वेंशनल क्वेश्चंस कर रहे हो तो उससे फ़ायदा मिल सकता है, वो अलग बात है, बट आपका टाइम वेस्ट ज़्यादा होगा। ओके, सो आपको exam ओरिएंटेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने होते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपने कवर कर लिया। Now, uh, we should move to the sex, uh, second question. So इस क्वेश्चन को अगर अपन देखें तो, uh, इसमें ये क्या बोल रहा है, सेकंड क्वेश्चन की अगर अपन बात करें तो देखते हैं इन्होंने क्या बोल रखा है। आ three hundred M M long, आ three hundred M M long, जो जो डेटा दिया रहेगा उसको अंडरलाइन करते जाओ। आ three hundred M M long copper wire of uniform cross section is pulled in a tension so that the maximum tensile stress of 270 megapascal. इन्होंने पिछले वाले क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो लोड कितना लग रहा है उसके बारे में बात कर रहा था, लेकिन इस वाले क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो आपसे यहाँ पे इसने डायरेक्टली Stress दे रखा है, ठीक है। Is developed within the wire, the entire deformation of the wire remain linearly elastic, the elastic modulus of the copper E is given like 100 gigapascal, then the resultant elongation will be what. अब देखो यहाँ पे अगर अपन क्वेश्चन बात करें तो ये एक रॉड के बारे में बात कर रहा है, कॉपर वायर के बारे में बात कर रहा है। तो कॉपर वायर है तो वायर आपने देखा एक सिलेंड्रिकल शेप का होता है, ठीक है। और इसमें इन्होंने डायरेक्टली Stress दे रखा है, समझ रहे हो। जब आपने, आ, क्या किया है उसको पुल कर रहे हो, खींच रहे हो, तो उसमें Stress डायरेक्ट दे रखा है। अगर लाइक अगर इसका अगर आप इसको क्वेश्चंस को अगर आप समझने की कोशिश करो तो ये कहना क्या चाह रहा है कि आपके पास में ये कोई एक कॉपर का वायर है, ठीक है, कॉपर का वायर है जिसको अपन पुल कर रहे हैं, मतलब बाहर की तरफ अपन खींच रहे हैं, ठीक है। तो इसमें डायरेक्टली इसने पुलिंग फोर्स ना दे करके डायरेक्ट Stress के बारे में बात कर रखा है, तो Stress दे रखा है आपका 270 मेगा पास्कल, यहाँ पे Stress दे रखा है 270 मेगा पास्कल, ठीक है। आपको Stress दे रखा है, मैक्सिमम Stress जो डेवलप हो रहा है उसके बारे में डायरेक्टली बात कर रहा है, और ये टेंशन में दिया हुआ है इसलिए पॉजिटिव हो रहा है, ठीक है। तो, जो लेंथ दे रखा है that is 300 M M, 300 M M दे रखा है, ओके। और वायर है यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन का है, इसमें मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की अगर अपन बात करने जाए this is 100 giga pascal, 100 giga pascal दे रखा है। इसमें भी सेम क्वेश्चन है, एलोंगेशन पूछ रखा है कि एलोंगेशन जो होगा आपका वो क्या होगा, और ये डेटा भी देखो आप एम एम में पूछ रखा है, ठीक है। तो डायरेक्टली अगर इसको अगर आप एम एम के टर्म में लेकर के जाओगे तो 100 into ten to the power three आपका न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो जाएगा, या you can say ten to the power five newton पर एम एम स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। आपको ये चीज़ आ गया। यहाँ पे मेगा पास्कल के टर्म में चीज़ें दी हुई हैं, अगर आप इसको भी न्यूटन पर एम एम स्क्वायर के टर्म में कट करोगे तो ten to the power six ऊपर जाएगा, लाइक माइनस में आएगा तो आपका मेगा मेगा वाला टर्म चला जाएगा। तो यहाँ से भी अगर अपन इसकी बात करें तो Stress को भी अगर आप देखोगे तो this is going to be 270, like ये मेगा है तो ten to the power six newton pascal मतलब न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और मीटर स्क्वायर को एम एम में कन्वर्ट करोगे तो ten to the power six, ठीक है, ऊपर जाकर के माइनस में आएगा तो that is going to be equal to 270 newton पर एम एम स्क्वायर। एलोंगेशन पूछ रखा है, तो जो एलोंगेशन होता है रॉड में, यहाँ पे भी देखो आपके पास में जब स्ट्रेच कर रहा है तो एलोंगेशन देखने को मिलेगा। तो एलोंगेशन की अगर अपन बात करने जाएंगे तो ये आपको जो होता है क्या फॉर्मूला आपने देखा P L over A E, आपको क्या दे रखा है यहाँ पे डायरेक्टली Stress दे रखा है। और अगर अपन Stress के बारे में बात करने जाते हैं तो कहते हैं internal resisting force per unit area, मतलब आपके पास में जो फोर्स होता है इंटरनल रेजिस्टिंग फोर्स होता है पर यूनिट एरिया, यही आपका Stress होता है, ठीक है। तो आपको ये वाला जो पी ओवर ए की जो वैल्यू डायरेक्टली दे रखा है, तो यहाँ से stress into length divided by E. अब आपके पास में Stress दे रखा है 270 मेगा पास्कल है, उसको अगर आप न्यूटन पर एम एम स्क्वायर के टर्म में बात करोगे तो डायरेक्टली 270 आ जाएगा। लेंथ दे रखा है आपका this is 300 M M, और मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की अगर अपन बात करने जाएं तो this is given ten to the power five, ठीक है। अगर आपने यहाँ पूरा डेटा को कन्वर्ट कर रखा है तो जब अगर आप डायरेक्टली देखो टेन टू the power five है, यहाँ से आपका 2 3 ये वैल्यूज कटेंगी, अगर इसको 27 से 3 को मल्टीप्लाई करोगे तो 81 आएगा। अगर आप एम एम में देखोगे तो this is going to be zero point eight one M M. मतलब देखो क्वेश्चंस को एक बारी आप समझ लो, आपके पास में एक फार्मूला दिया रहता है, लाइक आपने एलोंगेशंस के बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपको पता है तो एलोंगेशन अगर आप देखोगे तो पी एल ओवर ए ये आपके पास में आता है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चंस आपको आई I mean mean, ये नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे आ रहा है तो मैं आपको यहाँ पे इस पॉइंट को भी थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। लाइक आपके पास में जैसे कोई एक बार होता है ना, क्या पढ़ते हो? लाइक हुक्स लॉ की अगर अपन बात करने जाते हैं तो stress is directly proportional to strain होता है। तो प्रोपोर्शनलिटी को हटाने जाते हुए मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का टर्म आता है, ठीक है। और Stress को जब अपन कहते हैं तो force upon area, you can say internal resisting force per unit area. और आपके पास modulus of elasticity it is going to be constant throughout for a material, क्योंकि मटेरियल के लिए ये प्रॉपर्टी है और मटेरियल की प्रॉपर्टी आपकी उस पर लोड लगाने घटाने से ये घट बढ़ नहीं जा रही है, इसकी जो प्रॉपर्टी है वो कांस्टेंट रह रही है। और आप एलोंगेशन की बात करते हो तो कहते हो change in dimension upon original dimension. तो यहाँ पे लीनियर डायरेक्शन में अगर आपका फोर्स लग रहा है तो मतलब लेंथ के बारे में अगर अपन बात करेंगे तो change in length upon original length हो जाएगा, ठीक है। तो चेंज इन लेंथ के बारे में अगर अपन बात करने जाएँगे तो यहाँ से ही ये फार्मूला ड्राइव हो जाता है, change in length that is going to be P L over A into E. तो आपके पास अगर आप Stress के टर्म में वैल्यू दिया है मतलब P upon A, resisting force per unit area के बारे में बात दे रखा है, तो ये सिग्मा एल ओवर ई, ठीक है। तो आप यहाँ से क्वेश्चंस को देख सकते हो, डायरेक्ट, डायरेक्टली हमने हुक्स लॉ लगा रखा है और हुक्स लॉ से ही आपको ये, अ, इक्वेशन ड्राइव होकर के आ जा रहा है, ठीक है। सो होप आपको ये दूसरा क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। अगर इसको देखें आप तो ये आपके प्रोडक्शन इंजीनियरिंग का एक क्वेश्चन है, 2006 में पूछा गया था, 2 मार्क्स का क्वेश्चन था। तो आप समझ सकते हैं कि किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्वेश्चंस आपको देखने में बड़े लग सकते हैं, बट जब आपका अप्रोच सही होगा ना, तो अगर आपका अप्रोच सही होगा तो आप इजीली क्वेश्चन को टैकल कर सकते हो। सो होप आपको ये दो क्वेश्चन समझ में आए होंगे जिसमें हमने बेसिक देखा एलोंगेशंस के बारे में, एलोंगेशन या कॉन्ट्रैक्शन के बारे में। और हाँ, अगर exam में आपसे नॉर्मली पूछता है कि, अ, लाइक मैग्नीट्यूड के बारे में बात करता है, वो पूछेगा एलोंगेशन या कॉन्ट्रैक्शन कितना होगा, तो नॉर्मल मैग्नीट्यूड के बारे में बात करेगा, तो आपको प्लस माइनस करने की ज़रूरत नहीं होती है। लाइक कितना कॉन्ट्रैक्शन हुआ, तो अगर आप फाइनल लेंथ की बात करने जा रहे हो कम हो रहा है तो मतलब वो माइनस हो जाएगा, ऐसा नहीं होता, because आपसे नॉर्मली वो मैग्नीट्यूड के बारे में बात करता है। ऑलराइट, सो ये दूसरा क्वेश्चन था जिसमें हमने देख लिया एलोंगेशन। अब अपन थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो ये क्वेश्चन जब आया था ना, लोगों को बहुत कंफ्यूजन हुई थी कि एग्जैक्टली एग्जामिनर पूछना क्या चाहता है। ये लोगों को ये बात समझ में नहीं आ रही कि इसमें कहना क्या चाह रहा है। देखो क्वेश्चन क्या है, a rod of length L having uniform cross sectional area A is subjected to a tensile force P। यहाँ पे देखो आपके पास एक क्रॉस सेक्शनल एरिया दे रखा है, इसमें सब्जेक्टेड टू टेंसाइल फोर्स मतलब ये P force लग रहे हैं दोनों डायरेक्शन में, आपको P pulling force लग रहा है, ठीक है। इफ मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी या Young modulus of the material varies linearly from E1 to E2 along the length of the rod, the normal stress developed at the section SS। देखो आपसे क्या बोल रखा है कि ये आपके पास में एक कोई रेक्टेंगुलर सा ब्लॉक है, ठीक है, जिसकी जो क्रॉस सेक्शनल एरिया वो यूनिफॉर्म है, लेंथ एल है, उस पर एक पुलिंग फोर्स लग रहा है पी वन, आई मीन जो P pulling force tensile directions में लगा हुआ है, और जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है ना वो वेरी कर रही है। मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ई वन है इस सेक्शन पे, ई टू है यहाँ पे, वेरी कर रही है। तो पूछ रहा है normal stress developed at the section S S, मतलब आपसे एक क्रॉस सेक्शन को इस ले लिया है और इस क्रॉस सेक्शन पे आपसे पूछ रहा है कि इस पे आपका Stress डेवलप कितना होगा। तो देखो जब भी आपको ऐसे क्वेश्चंस दिख जाएं तो आप डायरेक्टली लाइक फार्मूले पे जा रहे हो। लाइक अगर अपन Stress के बारे में बात कर रहे थे, देखो इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं, यहीं से आपका जो Stress है ना उसका बेसिक कॉन्सेप्ट निकल के आ रहा है। देखो आपके पास में लाइक ये कोई आपके पास एक बॉडी थी, ठीक है, इस बॉडी की जो लेंथ एल है इस पे फोर्स पी लग रहा है, इधर पे इधर पे फोर्स पी लग रहा है, ठीक है। अब अपन क्या करते हैं, आ, देखो इस बॉडी पे ये फोर्स लग रहा है लेकिन ये बॉडी टूट नहीं रही है, फोर्स लगा हुआ है, बॉडी ऐसा नहीं कि इलांगेट होकर टूट करके निकल गई। आप लाइक टेंसाइल टेस्ट के बारे में बात करते हो तो आप वहाँ पे खींचते हो, नेकिंग कराते हो, लेकिन यहाँ पे देखो ये फोर्स लग रहा है लेकिन ये बॉडी टूट नहीं रही है। तो मतलब इस पर आपने देखा होगा कहीं ना कहीं इक्विलिब्रियम कंडीशन में है। मतलब अगर आप इक्विलिब्रियम की बात करें, summation of F X should be equal to zero, मतलब जो पी लग रहा है ना इसके हर एक इस डायरेक्शन में लगने वाला फोर्स इसके बराबर होगा तभी तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में है। लेकिन एफ वाई डायरेक्शन में तो कोई फोर्स नहीं लग रहा तो उसकी अपन बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब देखो अगर इस पे अपन मेथड ऑफ सेक्शन लगा करके देखने की कोशिश करें, मतलब ये ब्लॉक है इसको दो बार में अगर अपन डिवाइड कर लेते हैं, लाइक ये आपके पास कोई क्रॉस सेक्शन लेकर के अगर इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, this is part one and this is part two. तो अब देखो पार्ट वन के बारे में अगर अपन बात करने जाएं तो यहाँ पे आपके पास फोर्स पी लग रहा है, ठीक है, और हमने क्या बोला, equilibrium, for equilibrium condition method of sections लगा रहे हैं तो summation of all the forces in x direction that should be equal to zero. तो आपके पास यहाँ पे फोर्स जो पी लग रहा है एक्स डायरेक्शन में, तो इक्वल एंड अपोजिट अमाउंट में एक फोर्स लग रहा होगा, लाइक जो एफ आप मान सकते हैं, जो इसको ब्रेक होने से बचा रहा होगा। लेकिन as per static equilibrium condition summation of all the forces that should be equal to zero, मतलब पी, ठीक है, summation of all the forces that should be equal to zero, मतलब पी इस डायरेक्शन में लग रहा है, ये इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो पी और एफ दोनों बराबर होंगे तभी तो उनका समेशन जीरो हो सकता है। मतलब आपको क्या पता चल रहा है कि इस ब्लॉक पे जो लगने वाला फोर्स है, ये जो आपने पी फोर्स लगाया उसको रोकने के लिए इस जो मेटल, I mean जो मेटल है या you can say जो भी मटेरियल है, इसके जो फाइबर्स होंगे ना वो रेजिस्ट कर रहे होंगे इसके deformation को, तो उसको deformation को रोकने के लिए एक रेजिस्टेंस फोर्स लगता है, ठीक है। और वो रेजिस्टिंग फोर्स जब अपन Stress को डिफाइन करने जाते हो तो resisting force per unit area, और इसको अपन नॉर्मली कन्वेंशनल Stress कह देते हैं या Engineering Stress कह देते हैं, ठीक है। तो ये जो आपका फोर्स जब तक ये इंटरनल रेजिस्टिंग फोर्स इस बाहर लगने वाले फोर्स के बराबर होगा तब तक इस बॉडी में कोई इलोंगेशन देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको force per unit area, you can say resisting force per unit area, और ये जो आपका रेजिस्टिंग फोर्स पी है that is equal to, uh, F है that is equal to, uh, P, तो ये यहीं से आपको निकल के आ जाता है पी ओवर ए। लेकिन आपने क्या देखा, यहाँ पे कहीं पे भी मटेरियल की प्रॉपर्टी का इन्वॉल्वमेंट नहीं आ रहा है। मतलब आप यहाँ देख रहे हो कि ये जो, अ, आपका जो फोर्स है ना, जो, अ, Stress है, वो Stress मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड नहीं करता है, बस उस पे लगने वाले फोर्स और उसकी जो क्रॉस सेक्शनल डायमेंशंस होते हैं, अगर ये सर्कुलर है तो अलग होगा, रेक्टेंगुलर है तो अलग होगा, मतलब वो किस पे डिपेंड करता है, बस internal resisting force, resisting force पे और उसकी क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन पे डिपेंड करता है। ये मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड नहीं करता है। जब ये मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड नहीं करता है तो मटेरियल की property E one, modulus of elasticity E one, जिसको आप मेजर ऑफ स्टिफनेस कहते हैं, ई वन है और ई टू है, जिनको कितना भी वेरी करा लो Stress में तो कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। मतलब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि जब stress is nothing but internal resisting force per unit area है, यहाँ पे मटेरियल की प्रॉपर्टी का इन्वॉल्वमेंट नहीं हो रहा है, मतलब ये जो क्वेश्चन देखेंगे तो इसका आंसर यही हो जाएगा, क्योंकि ये Stress पूछ रहा है, समझ रहे हो, Stress पूछ रहा है पी अपान ए, यहाँ पे प्रॉपर्टीज का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। अब कैसे इसको अगर अपन समझने की कोशिश करें, आपके पास देखो ये एक कोई रॉड है, ठीक है, इसको अपन ने क्या कर दिया, इसको फिक्स कर दिया, और यहाँ पे एक और रॉड ले लिया हमने, सेम क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन का है, और हमने इसको भी फिक्स कर दिया। इस पे अपन एक 10 न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं, इस पे भी अपन 10 न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं, दोनों का क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन जो है वो सेम है, लेकिन ये आपका स्टील का है, ये अगर अपन बात करिए स्टील का बना हुआ है, और इसकी अगर अपन बात करें तो ये आप बोल सकते हो कि प्लास्टिक है, ठीक है। अब देखो internal resisting force per unit, अगर अपन Stress निकालने जाएँगे तो stress equal to force upon area, तो force 10 kilo newton, cross sectional area same दिया हुआ है। अब सोचो यहाँ पे जो Stress डेवलप होगा और यहाँ पे अगर अपन बात करने जाए, यहाँ पे भी फोर्स अपान एरिया आ रहा है। अब अगर लगने वाले फोर्सेस दोनों पे सेम है और जो इनका क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन दोनों पे सेम है, तो जो Stress डेवलप होगा दोनों पे सेम होगा। लेकिन अगर आप प्रॉपर्टीज के बारे में बात करने जाओगे तो इसकी प्रॉपर्टी स्टील की कुछ और होगी और आपकी जो, अ, प्लास्टिक है उसकी प्रॉपर्टी कुछ और होगी। मतलब आपको समझ में आ रहा है कि दोनों पे लगने वाला Stress सेम होगा लेकिन स्ट्रेंथ दोनों का अलग-अलग होगा, समझ रहे हो। तो मतलब यहाँ पे अगर Stress के बारे में बात करोगे तो it is going to depend on the cross sectional dimension and the applied force. But if you are going to talk about strength, तो जो स्ट्रेंथ होता है ना, that is maximum stress which which a material can sustain without failure. मतलब एक मटेरियल जो सबसे ज्यादा जो Stress को सस्टेन कर सकता है बिना फेल हुए, उसको स्ट्रेंथ कहते हैं।
लेकिन Stress जो है internal resisting force per unit area. तो यहाँ से प्रूफ होता है कि जो मटेरियल का प्रॉपर्टी पे जो Stress है वो मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड नहीं करता है, बस वो उस पर लगने वाले फोर्स और उसकी क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन पे डिपेंड करता है। होप आपको ये क्वेश्चन पूरी तरीके से क्लियर हो रहा होगा। और ये GATE 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच में दो नंबर का क्वेश्चन था। बहुत लोगों को कंफ्यूजन हुआ था, लोग प्रॉपर्टीज को ले रहे थे, कोई कुछ लगा करके आ रहा था, बट अगर आपसे Stress पूछा जा रहा है तो इतना ध्यान रखो कि मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड नहीं करता है। जब प्रॉपर्टी पे डिपेंड नहीं करता है तो प्रॉपर्टीज कुछ कितना भी वेरी करा लो, उस पर लगने वाले फोर्स और उसकी जो क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन होती है उनके आपके रेशियो ही होता है आपका Stress. सो होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं अपन। अगर इस फोर्थ क्वेश्चन के बारे में बात करें, ठीक है, देखते हैं आपके पास में एक क्वेश्चन और है, आ, बहुत अच्छा सा प्यारा सा क्वेश्चन है। हाँ देखते हैं, क्वेश्चन काफ़ी देखने में बड़ा लग रहा है बट घबराने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चंस बनाने वाले पे डिपेंड करता है कि किस तरीके की क्वेश्चंस पे, मतलब जो थ्योरेटिकल अप्रोच है कैसा वो फॉलो करता है। बस आप एक बार क्वेश्चंस को समझो और लाइन बाय लाइन जो आपको डेटा मिले उसको अंडरलाइन करते जाओ और जिस तरीके से वो बोल रहा है ना उसी तरीके से आप एक ब्लॉक डायग्राम सा बना लिया करो, तो आपके लिए क्वेश्चन पूरी तरीके से क्रिस्टल एंड क्लियर हो जाता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को अपन समझने की कोशिश करते हैं। पहले बोला टू आइडेंटिकल सर्कुलर रॉड, दो सर्कुलर रॉड हैं, ठीक है, आप same diameter and same length, जिनका अब देखो जब डायमीटर सेम है तो इसका क्रॉस सेक्शनल जो एरिया की बात करोगे भी सेम हो जाएगा, लेंथ सेम है, are subjected to same magnitude of axial tensile force, दोनों पे लगने वाला जो फोर्स है वो भी सेम है। One of the rod is made out of mild steel, एक जो है आपका माइल्ड स्टील से बना हुआ है, having the modulus of elasticity 206 giga pascal. देखो माइल्ड स्टील, पहली बात यहाँ पे अगर अपन देखते हैं नॉर्मल जो क्वेश्चन बना बोल रखा है ना उस क्वेश्चन को ही डायरेक्टली देख लेते हैं। आपसे क्या बोला, दो आइडेंटिकल रॉड हैं, ठीक है, टू सर्कुलर हैं आइडेंटिकल रॉड, जिनकी जो अगर अपन बात करते हैं कि क्या डाया आपके सेम है, लेंथ आपके सेम है, और उस पर जो लगने वाले फोर्स है ना मैग्नीट्यूड एक्साइल टेंसाइल फोर्स वो भी सेम है। मतलब इस पर टेंसाइल बोल रहा है तो बाहर की तरफ लगेंगे, इस पर भी टेंसाइल है तो बाहर की तरफ लगेंगे, लेकिन जो फोर्स लग रहा है वो आपका दोनों पे सेम हो रहा है। क्या हो रहा है, सेम हो रहा है। डाया की अगर अपन बात करने जाएं तो इसका भी डाया डी है अगर, तो इसका भी डाया डी है, ठीक है। अगर ये आपका माइल्ड स्टील है माइल्ड स्टील है और इसकी जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की अगर अपन बात करने जाते हैं that is 206 गीगा पास्कल और the other rod is made out of cast iron, दूसरा जो है आपका वो कास्ट आयरन से बना हुआ है और जो कास्ट आयरन है ना उसकी जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है आपकी वो दिया हुआ है 100 गीगा पास्कल, ठीक है, 100 गीगा पास्कल दिया रखा है। Assume both the material be homogeneous and isotropic. देखो आपसे क्या बोल रहा है, मटेरियल होमोजीनियस एंड आइसोट्रॉपिक है। तो भाई सबसे पहले आपको पता होना चाहिए एग्जैक्टली कौन से मटेरियल होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक होते हैं। तो आ, मैं थोड़ा सा होमोजीनियस एंड आइसोट्रॉपिक के बारे में अगर बताऊं आपको तो जो होमोजीनियस मटेरियल होते हैं ना वो अगर आप देखोगे एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में हर एक पॉइंट पे प्रॉपर्टी सेम होती है तो उसको होमोजीनियस कहते हैं। और आइसोट्रॉपिक जो मटेरियल होता है एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, लाइक देखो अगर होमोजीनियस की बात करें तो अगर ये एक्स डायरेक्शन की अगर अपन बात कर रहे हैं तो ए, हर एक पॉइंट पे एक डायरेक्शन में लगने वाली जो प्रॉपर्टी सेम होती है उसको होमोजीनियस कहते हैं। और जो आइसोट्रॉपिक होता है एक ही एक ही पॉइंट पे हर एक डायरेक्शन में लगने वाली जो प्रॉपर्टी सेम होती है तो उसको आइसोट्रॉपिक कहते हैं। और जब होमोजीनियस एंड आइसोट्रॉपिक मतलब हर एक पॉइंट पर हर एक डायरेक्शन में जब प्रॉपर्टी आपकी सेम हो जाती है तो उसको अपन होमोजीनियस एंड आइसोट्रॉपिक मटेरियल कह देते हैं। मैंने एक लेक्चर बना रखा है इस मटेरियल की प्रॉपर्टीज के बारे में, अगर आपको इसमें कंफ्यूजन हो रहा है तो आप वहाँ पे देख सकते हैं, वहाँ से भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो homogeneous and isotropic and axial force cause the same amount of uniform stress. बोल रहा है कि जब एक्सियल फोर्स सेम लगे हैं, क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन सेम लगा हुआ है, तो मैंने बोला जो Stress होता है मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड नहीं करता है, तो उनमें जो Stress डेवलप होगा वो सेम ही होगा। इसमें बताने वाली कौन सी बात है। तो बोल रहा है कि same amount of uniform stress in both the rod, ठीक है, दोनों रॉड में same amount of uniform stress develop हो रहा है। अब बोल रहा है the stresses developed are within the proportional limit, मतलब ये विद इन इलास्टिक लिमिट और विद इन इलास्टिक लिमिट तक जो आपका हुक्स लॉ होता है वो फॉलो होता है, within proportionality limit of the respective material. Which of the following observe, observation is correct. मतलब इन्होंने क्या बोल रखा, देखो आप इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करो। बोला कि दो आइडेंटिकल रॉड हैं जिसकी क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन सेम दिया हुआ है और जिसपे लगने वाला जो फोर्स है दोनों का सेम दिया हुआ है। एक आपका आपका माइल्ड स्टील है, दूसरा कास्ट आयरन है। माइल्ड स्टील की जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी जो दी रखी है 206 गीगा पास्कल और जो आपके कास्ट आयरन है उसका 100 गीगा पास्कल। बोला है कि जो Stress डेवलप हो रहे हैं दोनों में Stress आपकी आइडेंटिकल है, मतलब दोनों में Stress जो है वो सेम है। जब दोनों में Stress सेम है तो आपके पास में इसने चार पॉइंट में कंक्लूजन दे रखा है, बोल रहा है इसमें बता दो कौन सा सही होगा। तो अब देखो पहले से जो फर्स्ट क्वेश्चन आपने किया था ना, उसी बेसिस पे अपन इस क्वेश्चन को टैकल करने की कोशिश करेंगे। कहना क्या चाह रहा है, अगर अपन पहले क्वेश्चन की बात करने जाएं तो क्या कह रहा था आपके पास, एलोंगेशंस की अगर अपन बात करें तो एलोंगेशन आपका क्या होता था, पी एल ओवर ए ई, और पी एल आई मीन देखो क्या बोलते थे, पी एल ओवर ए ई ये होता था। अब आपके पास में Stress के फॉर्म में देख रखा है तो सिग्मा एल ओवर ई ये किसके लिए हो गया, माइल्ड स्टील, ठीक है। अब ये माइल्ड स्टील के लिए हो गया। और यहाँ से अगर अपन बात कर रहे हैं जो कास्ट आयरन के बारे में बात करने जाएंगे, ये आपकी माइल्ड स्टील है, ये आपका कास्ट आयरन है, तो यहाँ पे अगर अपन बात कर रहे हैं तो sigma L over E steel, ठीक है। तो अब देखो इन्होंने क्या बोल रखा है कि इसमें कौन सा कंक्लूजन सही है, जिसमें आपके पास सारे डेटा आइडेंटिकल है, मतलब जो सिग्मा दे रखा है वो भी सेम है, एल दे रखा है वो भी सेम है, बस ई चेंज हो रहा है। तो आपको यहाँ से समझ में आ रहा है कि जो एलोंगेशन हो रहा है माइल्ड स्टील का, that is inversely proportional to the modulus of elasticity, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपने देखा ये आपका माइल्ड स्टील का है, तो दोनों में आप रेशियो निकाल करके देख लो। लाइक अगर अपन बात करने जाएं कि sigma for mild steel divided by sigma for cast iron, जब ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है तो माइल्ड स्टील वाला नीचे रह जाएगा, कास्ट आयरन के जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ऊपर चली जाएगी, मतलब आपके पास में ई जो होगा, sorry this is not is cast iron, तो ये आपका कास्ट आयरन हो जाएगा, ई जो है आपका किसका हो जाएगा, माइल्ड स्टील का। तो आपको पता है जो कास्ट आयरन की जो modulus of elasticity that is 100, और जो आपके पास में माइल्ड स्टील है that is two six two zero six, ठीक है, 206 है। तो आपको यहाँ से दिख रहा होगा, अगर माइल्ड स्टील की इलोंगेशन की बात करने जाएंगे, अगर इस क्वेश्चन को अगर अपन आगे सिंप्लीफाई करें तो जो कास्ट आयरन में इलोंगेशन होगा वो 2.06 time more than the elongation in mild steel. मतलब आपको ये क्वेश्चन पूरी तरीके से क्लियर हो रहा होगा कि अगर आप इलोंगेशन देखने जाओगे, यहाँ से देखो क्वेश्चन देखने में काफ़ी बड़ा लग रहा है, बस आसान क्वेश्चन है, आपको बस सारे डेटा आइडेंटिकल दे रखा है तो कैलकुलेशन काफ़ी आसान हो जा रहा है। आपको बस इतना देख रहा है कि जो इलोंगेशन हो रहा है that is inversely proportional to modulus of elasticity. Modulus of elasticity जितना ज़्यादा होगा उतना कम इलोंगेशन को इलोंगेशन किसी भी मटेरियल में देखने को मिलेगा, क्योंकि मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी जो होती है ना that is measure of degree of stiffness होती है। मतलब किसी मटेरियल की मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी जितना ज़्यादा होगी वो मटेरियल उतना ही स्टिफ होगा, मतलब उसको जितना आप इलोंगेट करने की कोशिश करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा Stress लगाओगे तो इलोंगेशन बहुत थोड़ा सा देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ से अगर आप इस क्वेश्चन को टैकल करोगे तो क्या पता चल रहा है कि जो एलोंगेशन है कास्ट आयरन का वो है आपका 2.06 time more than the elongation in mild steel. तो आपका ये क्वेश्चंस का क्वेश्चन नंबर फोर है, अब देख लो कहाँ पे दिया हुआ है, ये फोर्थ का सी वाला ऑप्शन जाओगे तो क्या बोल रहा है, cast iron rod elongation more than the mild steel. और आपको ये चीज़ इस न्यूमेरिकल वे में भी प्रूफ होता दिख रहा है कि जो कास्ट आयरन का एलोंगेशन होगा that is two point zero six time of mild steel. So hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे और आप इनको टैकल कर पा रहे होगे। लाइक आपके पास अगर कोई कॉन्सेप्ट भी नहीं है इसका ना, आपके पास बस थोड़ा थोड़ा फार्मूला है, तो भी आप यहाँ इन क्वेश्चंस को अगर सॉल्यूशन देख रहे होगे तो पूरी तरीके से क्लियर हो रहा होगा। और ये क्वेश्चंस आप ये मत सोचो कि ये GATE exam में पूछे गए हैं तो यूपीएससी इंजीनियरिंग सर्विसेज नहीं पूछेगा। इंजीनियरिंग सर्विसेज भी यही काम करने लगा है कि आजकल जो क्वेश्चंस बना रहा है न्यूमेरिकल अप्रोच पे ज़्यादा बना रहा है, और थ्योरेटिकल अप्रोच पे जो एसेस एंड रीजन के क्वेश्चंस आते थे या फिर आपके थ्योरेटिकल जो छोटे छोटे क्वेश्चंस आते थे उनको बहुत कम उसने बनाना शुरू कर दिया है। अब उसका जो मेन फोकस है ना वो उस न्यूमेरिकल अप्रोच पे ले जाकर के क्वेश्चंस को बनाता है और उसका जो कैलकुलेशन होता है उसको थोड़ा टफ कर देता है कि आप उसमें फंस जाओ, ठीक है। तो आप अगर इस तरीके के क्वेश्चन प्रैक्टिस करके रखोगे तो आगे किसी भी exam में, लाइक अगर आप JE में भी जा रहे हो तो JE भी कैसे क्वेश्चंस बनाने लगा है तो आपको प्रॉब्लम्स नहीं होंगे। सो होप ये भी क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। तो हमने चार क्वेश्चन देख लिया, अब और देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन, ठीक है। आपके पास में जो फिफ्थ क्वेश्चन है, इसमें इसको पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। वन बाय वन स्टेप्स को फॉलो करेंगे, क्वेश्चन को समझेंगे। हम कम क्वेश्चंस करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जो क्वेश्चंस करेंगे सॉलिड तरीके से करेंगे, ठीक है, कि आपको एटलीस्ट जब आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करो तो इसके बाद में आपको फिर थ्योरी पलट के देखनी ना पड़े, ठीक है। यहीं से आपकी थ्योरी भी क्लियर हो जाए, यहीं से आपके जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स है वो भी क्लियर हो जाए, ठीक है। तो इस क्वेश्चंस को अपन देखने की कोशिश करते हैं, बोल क्या रहा है। A metallic rod of 500 mm length, एक मेटालिक रॉड है जो 500 mm लेंथ का है एंड 50 mm डायमीटर, डायमीटर उसका 50 mm है। When subjected to a tensile force of 100 kilonewton, जब वो एक tensile load I mean subject किया जा रहा है उस बॉडी के ऊपर उसके एंड में, तो एक्सपीरियंस क्या करता है, and increase increase in its length by 0.5 mm। जब आप उसको खींचने की कोशिश करते हो तो उसके बाद में फाइनली आपको देखने को मिल रहा है लेंथ में 0.5 mm का एलोंगेशन देखने को मिलता है, and its diameter and reduction reduction in its diameter by 0.015 mm। The Poisson's ratio of the rod material is what. देखो पहले इन्होंने क्वेश्चंस क्या बनाया है, पहले क्वेश्चंस को समझते हैं। उन्होंने बोला कि एक मेटालिक रॉड है आपके पास में, एक कोई मेटालिक रॉड है, जिसका लेंथ दिया हुआ है 500 mm। क्या दे रखा है? 500 mm। और जो डाया दे रखा है ना, जो डाया दे रखा है आपका, दिस इज 50 mm, ठीक है। When subjected to a tensile force of 100 kilo newton, क्या बोल रहे हैं आप, यहाँ पे 100 किलो न्यूटन का टेंसाइल फोर्स लग रहा है, इधर भी 100 किलो न्यूटन का टेंसाइल फोर्स लग रहा है। Experience an increase in its length, जब आप इसको खींचते हो, आई मीन जब इस पर टेंसाइल फोर्स लगाते हो तो इसमें जो लेंथ में इलोंगेशन जो देखने को मिलेगा, मतलब चेंज इन लेंथ की बात कर रहा है, जो एलोंगेशन लेंथ में देखने को मिला that is 0.5 mm। और जब आप इसको खींचोगे तो डायामीटर घटेगा, लेंथ बढ़ेगा। देखो वॉल्यूम तो कांस्टेंट रहने वाला है, जब आप इसको खींच रहे हो तो जब लेंथ आपकी बढ़ रही है तो डाया आपकी घट रही होगी। तो जो डाया हो रहा है ना, जो decrease reduction in the dia जो अगर अपन बात कर रहे हैं that is 0.015 mm। तो इतना रिडक्शन हो रहा है डाया में। तो पूछ रहा है पॉइजन्स रेशियो क्या होता है। तो देखो यार, आप जिसको पॉइजन्स रेशियो का कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो पहले अपन पॉइजन्स रेशियो का कॉन्सेप्ट एग्जैक्टली क्या होता है वो देख लेते हैं, उसके बाद इस क्वेश्चन को समझेंगे, वो काफ़ी आसान हो जाएगा। तो देखो पॉइजन्स रेशियो का समझने से पहले आपको थोड़ा Stress और Strain के बारे में, Strain के बारे में पता होना चाहिए। यहाँ पे एग्जाम्पल लेकर के इसके कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। ये है आपके पास लाइक एक रॉड है, आपके पास में एक रॉड है और आपने उस रॉड पे क्या किया, फोर्स लगाना शुरू किया, ठीक है। आप इस पे फोर्स लगा रहे हो पी। जब आप इस पे फोर्स पी लगा रहे हो तो आपको क्या दिख रहा है कि फोर्स लगाने के बाद में जब फाइनल अगर आप देखोगे तो मटेरियल में कुछ इस तरीके से इलोंगेशन देखने को मिलेगा। मतलब आपका जो मटेरियल लेंथ एल था, फोर्स लगाने के बाद में इसमें कुछ इलोंगेशन देखने को मिलेगा। और आपने क्या देखा, जब लेंथ आपका जब बढ़ रहा होगा तो जो डाया होगा वो डिक्रीज हो रहा होगा, तो डाया जो होगा आपका वो डिक्रीज हो रहा होगा। मतलब ये आपका इनिशियल में अगर आपके पास में ये जो डाया था ना, आपका डाया डी था, तो ये आपका डिक्रीज होकर डेल डी हो जाएगा। ये आपका लेंथ एल था, तो अगर आप ये देखेंगे पूरा तो एल इनिशियल था तो एल फाइनल आ जाएगा, तो L final minus L initial बोलेंगे तो डेल एल आ जाएगा, मतलब डेल एल एलोंगेशन आपको देखने को मिलेगा। और जो डाया की अगर अपन बात करने जाएंगे, मतलब जो डाया में रिडक्शन हो रहा है, तो D final minus D initial की अगर अपन बात करेंगे तो वो डेल डी आ जाएगा, लेकिन वो माइनस में आएगा। इसलिए माइनस में आएगा क्योंकि जो फाइनल डाया है वो घट जा रहा है और जो इनिशियल डाया है वो ज़्यादा था, फाइनल डाया घट रहा है, तो ये आपका क्या होगा, माइनस में टर्म आ रहा है। तो अब आपको मैं बताने की कोशिश करता हूँ कि एग्जैक्टली जो आपके पास में आ, ये जो टर्म है इसका मतलब क्या है।
देखो जब भी आपने आ, ये कोई स्पेसिमेन था उस पर आप फोर्स लगा करके उसको खींचने की कोशिश किए तो लेंथ में इलोंगेशन आया, तो लेंथ में इलोंगेशन आया तो लेंथ में इलोंगेशन की वजह से जब आप Strain पढ़ते हो तो कहते हो कि change in dimension upon original dimension. तो एक्स एक्सिस के अलोंग अगर आप देखें यहाँ पे लाइक ये है आपके पास, ठीक है, एक्स वाई जेड है, तो एक्स एक्सिस के अलोंग आप देखोगे लेंथ के डायरेक्शन में एलोंगेशन आएगा, तो change in length upon original length मतलब एल फाइनल माइनस एन इनिशियल, तो डेल एल ओवर एल, ये आपका एक्स डायरेक्शन में। लेकिन आपने क्या देखा, जब इसको खींचने की कोशिश कर रहे हो लेंथ के डायरेक्शन में ये बॉडी का जो आपका इलोंगेट हो रहा है तो डाया इसका घट रहा है, तो मतलब यहाँ पे आपको जो एक्स लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग जो आपको देखने को मिल रहा है Strain, उसको अपन लॉन्गिट्यूडनल Strain कहते हैं, और जो लेटरल डायरेक्शन में Strain देखने को मिल रहा है उसको अपन लेटरल Strain कह देते हैं, ठीक है। तो एक्स के एक्सिस के अलोंग एक्स डायरेक्शन में आपको लेंथ के अलोंग जो Strain देखने को मिला that is longitudinal strain. और जो अगर अपन एक्स आई मीन वाई या आप जेड की बात करो, जो डायामीटर के डायरेक्शन में जो आपको एलोंगेशन देखने को मिलेगा that is del D over D, ठीक है, डेल डी ओवर डी। अब क्या हो रहा है, आप यहां से एक कंक्लूजन ड्रा कर सकते हो कि जब भी कोई मटेरियल, ठीक है, मटेरियल एक टेंशन या कंप्रेशन की कंडीशन में होता है तो जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा होता है उधर जो Strain डेवलप होता है उसको अपन लॉन्गिट्यूडनल Strain कह देते हैं, और उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में जो आपको Strain डेवलप हो रहा होगा उसको लेटरल Strain कह देते हैं। मतलब अगर कोई फोर्स लग रहा है तो कह सकते हो कि a longitudinal strain, a longitudinal strain is always associated with two lateral strain. एक लॉन्गिट्यूडनल Strain के साथ हमेशा दो लेटरल Strain भी आएंगे। कहीं पे भी अगर फोर्स लग रहा है तो लॉन्गिट्यूडनल Strain उसके साथ में दो लेटरल Strain भी एसोसिएटेड होते हैं। लेकिन अगर आपने फोर्स लगा रहा है तो जिस डायरेक्शन में आप फोर्स लगाओगे उसी डायरेक्शन में Stress डेवलप होगा। मतलब आपने फोर्स लगाया तो उस डायरेक्शन में Stress डेवलप होगा, लेकिन जो Strain डेवलप हो रहा होगा ना तो उस डायरेक्शन में भी होगा, और उसके जो आपके दो परपेंडिकुलर डायरेक्शंस होंगे वाई एंड जेड डायरेक्शन, उस डायरेक्शन में भी आपको Strain डेवलप देखने को मिलेगा। तो यहीं से आपके पास एक टर्म आता है पॉइजन्स रेशियो, और जो पॉइजन्स रेशियो होता है ना, कहते हैं कि lateral strain, it is defined as the ratio of lateral strain upon longitudinal strain. तो लॉन्गिट्यूडनल लेटरल Strain मतलब change in dimension upon original dimension, और आपकी longitudinal change in length upon original length. ये माइनस में टर्म अपन शुरुआत में ही माइनस में इसलिए ले लेते हैं क्योंकि आपने लेंथ में इलोंगेशन होगा तो डाया में जो आपको रिडक्शन देखने को मिलेगा, जब डाया में रिडक्शन देखने को मिलेगा तो ये माइनस माइनस का टर्म लेकर के कैंसिल होकर प्लस हो जाता है। तो आपको क्या पता चलता है, नॉर्मली जो पॉइजन्स रेशियो होता है वो जीरो से लेकर के आपका जीरो पॉइंट फाइव तक होता है, ठीक है। पॉइजन्स रेशियो जीरो से लेकर जीरो पॉइंट फाइव तक होता है नॉर्मली होता है, लेकिन अगर देखा जाए एक्सेप्शनली तो माइनस वन से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव तक होता है।
कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं ना, अगर आप उनको पुल करोगे ना तो वो आपके लेंथ के अलोंग बढ़ रहे होंगे, तो डाया के अलोंग वो कॉन्ट्रैक्ट ना होकर के बढ़ रहे होंगे। कुछ ह्यूमन टिश्यूज होते हैं जिसको अगर आप खींचोगे ना तो लेंथ में भी बढ़ेंगे और डाया में भी वो फैलते चले जाएंगे। तो उस तरीके की जो मटेरियल होते हैं उसको ऑक्जेटिक मटेरियल कह देते हैं, और उनकी जो पॉइजन्स रेशियो होती है वो माइनस वन होती है, ठीक है। तो आपके पास जब ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन बनता है कि जो पॉइजन्स रेशियो की वैल्यू एक्सपेरिमेंटली कितनी होती है, तो जीरो से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव तक होती है। जीरो जो होती है वो कॉर्क के लिए होती है जो बॉटल स्टॉपर में यूज किया जाता है, और जीरो पॉइंट फाइव जो होती है वो आपके रबर्स के लिए होता है, ठीक है। रबर की बात करते हैं, और जो ये जीरो पॉइंट फाइव रबर के लिए होता है, इसकी जो, अ, वॉल्यूम, ये इनकम्प्रेसिबल इन नेचर होता है, मतलब चेंज इन जो आपका वॉल्यूमेट्रिक Strain देखोगे तो जीरो आ जाएगा। और ये जो कॉर्क होता है ना, इसका लेटरल Strain, लेटरल Strain जीरो होता है, मतलब लॉन्गिट्यूडनल में हो सकता है, लेटरल में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर इसको खींचोगे तो लेंथ में तो घटेगा बढ़ेगा, लेकिन जो लेटरल डायमेंशन होगा ना उसमें कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। तो zero for cork, zero point five for rubber, zero point five for rubber मतलब जीरो पॉइंट फाइव दे रहा है, मतलब जो वॉल्यूमेट्रिक Strain होगा वो जीरो होगा। और ज-, अ, जीरो, अ, जो दिया होगा अगर पॉइजन्स रेशियो, तो जो उसका लेटरल Strain होगा वो जीरो होगा। तो आपको ये क्वेश्चंस, अ, एक ही पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको बहुत कुछ देखने को मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन दो हज़ार चौदह में पूछा गया, तो आप देखते हैं पूछना क्या चाह रहा है। आपके पास ये, अ, कॉन्सेप्ट आ गया। अब ये कॉन्सेप्ट आ गया तो इसकी हेल्प से अपन इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करेंगे कि जो पॉइजन्स रेशियो है वो क्या होता है, चेंज इन, अ, <clears throat> I mean जो lateral strain upon longitudinal strain. तो lateral strain change in dia upon original dia, तो चेंज इन डाया कितना आ रहा है zero point zero one five, और ओरिजिनल डाया कितना दे रखा है आपका, that is fifty M M. अब देखो चेंज इन लेंथ कितना दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव, ओरिजिनल लेंथ कितना दे रखा है फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब इसको अपन ऊपर लेकर के जाएंगे, ठीक है। तो ये आपकी जो वैल्यू होगी अगर इसको अपन सॉल्व करके देखेंगे तो that is going to be zero point three zero, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, जो आपकी पॉइजन्स रेशियो की जो वैल्यू होती है जीरो से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव तक के बीच में वेरी करती है। अगर आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, अगर उसकी वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव से ज़्यादा आ रही है या फिर आप जीरो से कम आ रही है तो आप थोड़ा सतर्क हो जाओ, क्योंकि इसकी जो वैल्यू होगी वो इसी तक वेरी कर देती है, ठीक है। तो अगर अपन बात करेंगे जो लाइक आपकी जो मेटल्स होते हैं, मेटल का जो अगर देखोगे जीरो पॉइंट टू फाइव से लेकर के जीरो पॉइंट थ्री थ्री तक वेरी करता है। तो फॉर मेटल जो होता है ना, अ, जीरो पॉइंट टू से लेकर के सॉरी जीरो पॉइंट टू फाइव से लेकर के जीरो पॉइंट थ्री थ्री तक वेरी करता है। और यहाँ पे अगर देखो तो मेटालिक रॉड बोल रहा है, तो आप क्वेश्चन को सॉल्व करो तो साथ में आप कंक्लूजन भी निकाल सकते हो कि मेटल्स के लिए जो पॉइजन्स रेशियो की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट टू फाइव से लेकर के जीरो पॉइंट थ्री थ्री तक होती है, और ये वैल्यू आपकी जीरो पॉइंट थ्री आ रही है, मतलब आपका जो सॉल्व किया हुआ क्वेश्चन है वो सही हो रहा है। तो आप क्वेश्चन को अब यहाँ से आपने कॉन्सेप्ट देखा था कि पॉइजन्स रेशियो क्या होता है, चेंज इन आई मीन जो lateral strain upon longitudinal strain, lateral strain क्या था, change in dimension upon original dimension, change in length upon original length. तो यहाँ से आपको पॉइजन्स रेशियो आ गया। पॉइजन्स रेशियो की जो वैल्यू होती है नॉर्मली जीरो से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव तक वेरी करती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसकी जीरो से नीचे नहीं आ सकता। कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जिसको लेंथ में जब आप आई I mean mean, इसको खींचोगे तो लेंथ में भी बढ़ेंगे, डाया में भी बढ़ेंगे, तो उस मटेरियल को अपन ऑक्सिटिक मटेरियल कह देते हैं। और उस जो ऑक्सिटिक मटेरियल्स होते हैं ना, उसकी जो पॉइजन्स रेशियो की वैल्यू होती है माइनस वन तक होती है, ठीक है। तो आपके एग्जाम्पल के तौर पे कुछ ह्यूमन टिश्यूज होते हैं जो इस तरीके की बिहेवियर रखते हैं, लेकिन नॉर्मल कंडीशन में जो आपके as per your mechanical engineer या as per your civil engineer जितने भी आपको मटेरियल्स का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, तो वहाँ पे आपको जितनी भी पॉइजन्स रेशियो की वैल्यू आएगी वो जीरो से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव तक ही वेरी करेगी। और यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। दो हज़ार चौदह का क्वेश्चन था, ठीक है, टू मार्क्स का क्वेश्चन था। तो आप देखो कि क्वेश्चन आप देख रहे हो क्या, क्वेश्चन को सॉल्व करना यार तो एक मिनट का काम है, लेकिन उसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है ना, अगर आप यहीं पे उस कॉन्सेप्ट को समझ जाते हैं तो आपके लिए बार-बार थ्योरी प्रेफर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो होप आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। तो हमने अभी तक पांच क्वेश्चन देखे, जिसमें पांच क्वेश्चन में हमने नॉर्मल देखा इलोंगेशन के कॉन्सेप्ट पे, दो इलोंगेशन के कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन देखा, एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक था, एक सर्कुलर ब्लॉक था। उसके बाद में हमने नॉर्मल Stress के बारे में देखा और ये बात हमने प्रूव किया कि जो Stress जो होती है मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड नहीं करती है, वो बस क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन पे डिपेंड करती है और उस पर लगने वाले फोर्स पे डिपेंड करती है। लेकिन जो स्ट्रेंथ होता है वो मटेरियल की प्रॉपर्टी पे भी डिपेंड करती है, इसलिए स्टील का स्ट्रेंथ अलग होता है, जो आपका कोई भी, अ, कॉपर है उसका स्ट्रेंथ अलग होगा, वहीं प्लास्टिक का स्ट्रेंथ जो होगा वो अलग होगा। तो आपको समझ में आ जाएगा इस चीज़ को, ठीक है। सो होप आपको ये पांच क्वेश्चन क्लियर होंगे। अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि काफ़ी, अ, अभी न्यूमेरिकल अप्रोच हमने देखा, अब थोड़े थ्योरेटिकल अप्रोच पे भी क्वेश्चंस देखते हैं। आप देखो GATE में, अ, न्यूमेरिकल के साथ साथ में आपके, अ, थ्योरेटिकल अप्रोच पे भी क्वेश्चंस बनते हैं, तो आप उसके लिए भी रेडी रहें। हाँ <clears throat> आइए जी, तो देखते हैं इस क्वेश्चन को क्या बोल रखा है। An axial residual compressive stress due to a manufacturing process is present on the outer surface of rotating shaft subjected to bending. Under a given bending load, the fatigue life of the shaft in the press presence of residual compressive stress will be what. देखो आप बस इतना जान लो, जहां पे भी आपकी कोई मूविंग बॉडी होती है ना, मूविंग बॉडी होती है और उस पर कंप्रेसिव Stress लग रहा होगा, ठीक है, मूविंग बॉडी कंप्रेसिव Stress लग रहा होगा, तो आप बस इतना याद रखो, कंप्रेसिव Stress अगर किसी भी बॉडी पे लग रहा है, ठीक है, और वो फटीग लोडिंग कंडीशन में है, तो जब कंप्रेसिव लग रहा होगा तो इसके जो मॉलिक्यूल्स पास पास में आने की कोशिश करेंगे, जो मॉलिक्यूल्स होंगे क्लोज क्लोज आने की कोशिश करेंगे, तो इनकी जो पोरोसिटी होती है, अगर किसी भी तरीका का because of manufacturing कोई डिफेक्ट रह गया, अगर इसमें किसी भी तरीके का वाइड रह गया, या आप कह सकते हो उसमें कोई गैप रह गया, तो because of compression, compressive load की कंडीशन में वो वाइड्स भर जाते हैं, तो उसको भरने की वजह से जो मटेरियल की जो फटीग स्ट्रेंथ होती है वो बढ़ जाती है। तो इन्होंने क्वेश्चंस क्या बोला, फटीग लाइफ की बात किया। तो आप बस इतना याद रखो, अगर कोई बॉडी रोटेटिंग बॉडी है तो अंडर फटीग लोडिंग कंडीशन होगी, और फटीग लोडिंग कंडीशन में जो, अ, क्रैक प्रोपोगेशन रेट होता है वो इनफाइनाइट रेट से होता है।
इनफाइनाइट रेट से क्रैक प्रोपोगेशन होता है, लेकिन अगर उस मटेरियल पे हम क्या करते हैं उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए या तो शॉर्ट पिनिंग कर देते हैं या फिर आप कंप्रेसिव लोड लगा देते हो, तो कंप्रेसिव लोड जब अपन लगाते हैं ना तो इसमें जो बीच में जो पोरोसिटी होती है वो फिल हो जाती है। जब वो फिल हो जाती है तो मटेरियल के अंदर का जो डिफेक्ट होता है, इंटरनल डिफेक्ट, वो रिमूव हो जाता है, तो इसकी जो फटीग लाइफ होती है वो बढ़ जाती है। जब फटीग लाइफ बढ़ जाएगी, मतलब यहाँ पे क्वेश्चन में यही पूछ रखा है कि फटीग लाइफ, फटीग लाइफ पे क्या इफेक्ट आएगा, बस आपको कंप्रेशन दिख जाए, आगे पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। जब भी आप कंप्रेसिव लोड लगाओगे तो फटीग लाइफ आपकी जो होती है वो बढ़ जाती है, क्योंकि आप देखोगे जो इंटरनल पोरोसिटी होती है उसको आप रिमूव कर रहे होंगे। ठीक है, सो होप, अ, ये क्वेश्चन भी आपके लिए, अ, क्लियर हुआ होगा। अगर इसमें आप किसी को कोई दिक्कत हो रहा है तो आप बता सकते हैं, बट I don't think कि <clears throat> कोई प्रॉब्लम हो रहा होगा। सो, ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया, सिक्स नंबर आप क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया। अब सेवन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। A static load is mounted at the center of a shaft. देखो आपको क्या क्वेश्चन को समझना है, बस थोड़ा सा स्टेटिक लोड है, <clears throat> mounted at the centre of shaft, shaft में माउंट हो रहा है और शाफ्ट क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है at uniform angular velocity. This shaft will be designed for, देखो क्या बोल रहा है, एक स्टेटिक लोड है, ठीक, वो माउंट हो रहा है किस पे, एक शाफ्ट पे, और शाफ्ट क्या है, वो रोटेट कर रहा है। और आपको पता है कि जब भी कोई बॉडी रोटेट कर रही होगी और उस पर फोर्स लग रहे होंगे ना, तो वो कंटिन्यूअसली, देखो अपनी मैग्नीट्यूड को, या तो मैग्नीट्यूड को चेंज कर रही है अगर लोड वेरी करा रहे हो, या फिर वो कंटिन्यूअसली अपने डायरेक्शन को वेरी कर रही होगी। और जब डायरेक्शन को वेरी कर रही होगी तो जब कंटिन्यूअसली डायरेक्शन में वेरिएशन आ रहा होगा तो वो मेंबर जो होगा वो फटीग लोडिंग कंडीशन में होगा। एग्जाम्पल के तौर पे कैसे, आप ऐसे सोचो कि आपके जब आईसी इंजन पढ़ते हो तो जब पिस्टन को कनेक्टिंग रॉड के साथ में जोड़ने वाली जो पिन लगी रहती है उसको गजंग पिन कहते हैं। गजंग पिन पे अगर आप देखोगे तो इस पे जो Stress होता है ना, Stress जो लग रहा होता है वो हर डायरेक्शन से Stress लग रहा होता है, और जैसे जैसे आप देखोगे मूवमेंट आएगा तो Stress वेरी करते रहते हैं, मतलब जो उनका जो डायरेक्शन होगा, मैग्नीट्यूड, सारी चीज़ें वेरी कर रही होती हैं। तो अगर आप किसी भी बॉडी पे फोर्स लग रहा है और फोर्स या तो अपने मैग्नीट्यूड को वेरी कराता है या अपने डायरेक्शन को वेरी करता है, तो उस तरीके की जो फोर्स की कंडीशंस होती है वो फटीग लोडिंग कंडीशन होती है। और फटीग लोडिंग कंडीशन में क्रैक प्रोपोगेशन रेट जो होता है वो इनफाइनाइट रेट से होता है, इनफाइनाइट रेट से होता है। मतलब ऐसे मटेरियल को अगर अपन डिजाइन करने जाएँगे तो उसको फटीग लोडिंग की कंडीशन मान करके ही डिजाइन करेंगे। अगर फटीग में कोई मटेरियल आपका सेफ रह गया तो बाकी कितने भी लगने वाले फोर्सेज हैं उसमें वो मटेरियल सेफ हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए फटीग लोडिंग कंडीशन में अगर आपका डक्टाइल मटेरियल भी है ना और वो रोटेट कर रहा होता है तो फटीग लोडिंग कंडीशन में वो भी ब्रिटल की तरह से बिहेव करके टूटता है, समझ रहे हो। तो आपको ये पता चल रहा है कि आपको फटीग कंडीशंस में आपके मटेरियल को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, तो बाकी कितने भी जो उस पर फोर्सेज लग रहे हैं या लोड लग रहे होंगे सभी लोड को वो झेल ले जाएगा। ऑलराइट, सो ये कुछ <clears throat> छः सात क्वेश्चन हमने देख लिया और इस पे लगने वाले जो कॉन्सेप्ट हैं उन कॉन्सेप्ट के बारे में भी हमने बात किया है। सो, आगे मूव करते हैं, आगे की क्वेश्चंस की अगर अपन बात करें, देखो यार आप जब क्वेश्चंस को देखना शुरू करो तो जब तक आपको लगता है कि हाँ अभी मैं समझ में आ रही चीज़ें, आप देखो अगर आपको लगता है कि उसमें पॉज चाहिए तो बिल्कुल आप पॉज लो, उसके बाद में कुछ देर बाद फिर उसको आप ओपन करो, फिर से देखो, तो आपके लिए वो चीज़ें ज़्यादा आसान हो जाएंगी, ठीक है। अगर आप इसको एक बर्डन की तरह से लेकर के करोगे तो प्रॉब्लम आएगा। इसलिए मेरे हिसाब से अगर आप क्वेश्चंस करते हो तो टारगेट बना के देखो कि एक साथ में दस क्वेश्चन कर लूँगा, फिर दस क्वेश्चन करूँगा, इस तरीके से आप कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा और आपके क्वेश्चंस भी पूरे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो हम अगर जब देख रहे हैं Stress Strain इन सब के बारे में, तो इसके साथ में मटेरियल की प्रॉपर्टीज जो हैं उस पर लगने वाले जो क्वेश्चन हैं उनको भी अपन साथ साथ में देखते जा रहे हैं, ठीक है। अब देखो एट्थ नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछ रहा है, the number of independent elastic constant required to define the stress strain relationship for the isotropic material. इन्होंने क्या बोला यार कि आइसोट्रॉपिक मटेरियल है तो उस पर लगने वाले इंडिपेंडेंट इलास्टिक कांस्टेंट कितने चाहिए होते हैं उसको Stress Strain रिलेशन को डिफाइन करने के लिए। आपके पास में क्या है, लाइक कोई भी इलास्टिक होमोजीनियस मटेरियल है, homogeneous and isotropic material, like ये इलास्टिक रिलेशन है two G one plus mu, ठीक है। तो <clears throat> आप यहीं से देखो इस मटेरियल को डिफाइन करने के लिए या इसमें रिलेशनशिप स्टेबलाइज करने के लिए कितने नंबर ऑफ इलास्टिक कांस्टेंट की रिक्वायरमेंट होगी। तो आपके पास में आइसोट्रॉपिक मटेरियल के लिए दो इलास्टिक प्रॉपर्टीज अगर हैं तो आप सॉल्व कर सकते हो फॉर्मूले को या उसके उसमें रिलेशन स्टेबलाइज कर सकते हो। मतलब for isotropic material number of elastic constant required that is equal to two. But वहीं पे अगर एन आइसोट्रॉपिक मटेरियल है तो एन आइसोट्रॉपिक मटेरियल में जो इलास्टिक कांस्टेंट की रिक्वायरमेंट होगी वो आपकी ट्वेंटी वन, ठीक है, एन आइसोट्रॉपिक। अगर आपके पास ऑर्थोट्रॉपिक मटेरियल है तो उसके लिए जो इलास्टिक कांस्टेंट की रिक्वायरमेंट होगी वो नाइन होगी। अब देखो आइसोट्रॉपिक का तो मैंने बताया, एनआइसोट्रॉपिक मटेरियल वो होते हैं जो हर एक डायरेक्शन में अलग अलग प्रॉपर्टी रखते हैं, ठीक है। ऑर्थोट्रॉपिक मटेरियल होते हैं जो आपकी जो परपेंडिकुलर डायरेक्शन या ऑर्थोगोनल डायरेक्शन मतलब एक्स वाई और जेड डायरेक्शन होता है उसमें प्रॉपर्टीज अलग अलग रखते हैं, वो ऑर्थोट्रॉपिक होते हैं। जैसे आपने देखा कि जो लेयर्ड में आपके बने हुए जो कंपोजिट मटेरियल्स होते हैं, या आप कह सकते हो जैसे आपने देखा होगा ग्रेफाइट्स हो गया, या आप कह सकते हो कि जो प्लाईवुड्स बनते हैं वो आपके ऑर्थोट्रॉपिक मटेरियल्स होते हैं, ठीक है। तो एनआइसोट्रॉपिक हर डायरेक्शन में प्रॉपर्टी अलग अलग, anisotropic orthogonal direction X Y Z direction में आपकी प्रॉपर्टी अलग अलग होती है, ठीक है। इसको एनआइसोट्रॉपिक को डिफाइन करने के लिए twenty one number of elastic constant की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, ऑर्थोट्रॉपिक को डिफाइन करने के लिए nine number of elastic constant की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, और आइसोट्रॉपिक के लिए two number of elastic constant की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। और ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, ठीक है। एनआइसोट्रॉपिक मटेरियल को एक तरीके से और पूछ लेता है कि वो मटेरियल मटेरियल की वो प्रॉपर्टी, वो मटेरियल कौन से होते हैं जो डायरेक्शन पे डिपेंड करते हैं। तो देखो एनाइसोट्रॉपिक मटेरियल होते हैं ना, वो डायरेक्शन पे डिपेंडेंट होते हैं, हर एक डायरेक्शन में प्रॉपर्टी अलग-अलग होती है, ठीक है। आइसोट्रॉपिक एंड होमोजीनियस की बात करने जाओगे तो वो ना डायरेक्शन पे डिपेंड करेंगे ना पॉइंट पे डिपेंड करेंगे, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन नंबर 9, अ, क्या बोल रहा है, rod of length L diameter D subjected to a tensile force P, which of the following sufficient to calculate the resulting change in diameter. देखो क्या बोल रहा है, एक रॉड, क्वेश्चन को समझो क्या पूछना चाह रहा है। एक रॉड है जिसका लेंथ एल है, रॉड है जिसका लेंथ एल है, इसकी जो डाया है ना वो डी दिया हुआ है, subject to a tensile force, एक टेंसाइल फोर्स लगा हुआ है, ठीक है। क्या लगा हुआ है, टेंसाइल फोर्स लगा हुआ है। Which of the following sufficient to calculate the res-, uh, resultant change in the diameter? Diameter change को, uh, स्टेबलाइज करने के लिए, डायमीटर चेंज लाने के लिए कितने आपको किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो आपने अभी इससे पहले के कॉन्सेप्ट मैंने बताया था, जब अपन पॉइजन्स रेशियो को डिफाइन करने जाते थे तो क्या कहते थे, change in diameter, I mean you can say lateral strain upon longitudinal strain. तो लेटरल Strain क्या था, change in dia upon original dia divided by change in length upon original length. तो देखो फोर्स लग रहा है तो फोर्स के डायरेक्शन में जो Strain डेवलप होती है उसको अपन लॉन्गिट्यूडनल Strain कह देते हैं, और डायरेक्शन I mean जो फोर्स के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो आपको Strain डेवलप होती है उसको लेटरल Strain कह देते हैं। तो यार जब फोर्स के डायरेक्शन में जो Strain डेवलप होगा तो आराम से कैलकुलेट कर लोगे, मतलब यहाँ पे change in length upon original length से तो ये तो आपका लेटरल लॉन्गिट्यूडनल Strain तो निकल जाएगा, लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछ रखा है, डायामीटर में चेंज, मतलब आपको लेटरल Strain निकालना है, और लेटरल Strain निकालने के लिए आपके पास पॉइजन्स रेशियो होना चाहिए, ठीक है, पॉइजन्स रेशियो होना चाहिए, और ये तो आपके पास में निकल जाएगा, यहाँ से आप निकाल दोगे। जो लेट लॉन्गिट्यूडनल Strain निकल गया, लेटरल Strain में चेंज, उसके लिए पॉइजन्स रेशियो पता होना चाहिए। तो देखो भाई आपके पास में ये जो फार्मूला है E equal to two G one plus mu, इसमें आपको पॉइजन्स रेशियो निकालने के लिए आपके पास अगर दोनों वैल्यू इक्वेशन एक है, अगर अननोन एक होगा तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, मतलब ई की जो वैल्यू भी पता होना चाहिए, जी की भी वैल्यू पता होना चाहिए, तब म्यू की वैल्यू निकाल सकते हो। तो यहाँ से क्या कह रहा है कि इसमें डायामीटर में चेंज लाने के लिए, डायामीटर में चेंज पता करने के लिए आपके पास कौन सी प्रॉपर्टीज होनी चाहिए। तो देख लो भाई, यंग मॉडुलस तो होना चाहिए, अब इसी के साथ में शियर मॉडुलस होगा तब जाकर के पॉइजन्स रेशियो की वैल्यू निकल जाएगी। मतलब ये कह रहे हैं कि a rod of length L diameter D subjected to the tensile force, which of the following sufficient to calculate the resultant change in the diameter. तो आपके पास दोनों वैल्यू होनी चाहिए तब जाकर के पॉइजन्स रेशियो निकलेगा, पॉइजन्स रेशियो निकलेगा तब तो ये निकल जाएगा ना। तो यहाँ से क्या पता चल रहा है कि आपके पास में जो एग्जैक्ट आंसर बन रहा है Both Young modulus and shear modulus दोनों होंगे तब पॉइजन्स रेशियो की वैल्यू निकलेगी, और जब पॉइजन्स रेशियो की वैल्यू निकलेगी तो यहाँ से आपके पास लेटरल Strain है, लेटरल Strain को पॉइजन रेशियो के साथ मल्टीप्लाई कर दोगे, डाया को मल्टीप्लाई कर दोगे तो चेंज इन डायमीटर निकल जाएगा। मतलब आपके पास में दोनों प्रॉपर्टीज होनी जरूरी है। जब ये प्रॉपर्टी होगी तभी आप इस क्वेश्चन को ईजिली टैकल कर सकते हो। समझ में आ रहा होगा। सो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया। हमने नौ क्वेश्चंस लिए और इन नौ क्वेश्चंस में आपको बहुत कुछ समझ में आ रहा होगा कि पहला चैप्टर जो है, जो फर्स्ट यूनिट है, आप कह सकते हो अगर आप, अ, किसी यूनिवर्सिटी में या फिर आप, अ, डिप्लोमा वगैरह के स्टूडेंट हो तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि जब आप इसको पढ़ने जाते हो सिलेबस के तौर पे, अ, फॉर your university examination, तो वहाँ पे ये जो च-, हम पढ़ रहे हैं ना, ये तीन चैप्टर में मिला के पढ़ा जाता है, समझ रहे हो। तो आप इसको कुछ इस तरीके से समझो कि कॉम्पिटेटिव exam में किस तरीके से, किस अप्रोच पे क्वेश्चंस बनते हैं, आप उस डायरेक्शन में मूव करो, आपके लिए ये सब्जेक्ट भी छोटा लगेगा, ठीक है। तो हमने अभी तक देख लिया एट एंड नाइन क्वेश्चन देखा। अब आगे बढ़ते हैं, हम आज GATE के जो क्वेश्चंस हैं ना उसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करो, जब ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करोगे तो आपके लिए भी आसानी होगी कि बाद में जाकर के और कहीं से भी क्वेश्चंस देखने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, ठीक है। तो GATE वाले क्वेश्चंस को अगर अपन टैकल कर लेते हैं आसानी से। अब देखो यार, अ, ये है आपका इलास्टिक जो, अ, प्रॉपर्टीज़ है ना, उनके बीच में रिलेशंस पे बेसिक क्वेश्चंस हैं, ठीक है। देखते हैं इन्होंने क्या पूछ रखा है। क्वेश्चन है in term of Poisson's ratio mu, the Young modulus of elasticity E, shear modulus G of elastic material is. देखो in term of Poisson's ratio, ratio of Young modulus and G modulus of elasticity क्या होता है। देखो यार, आपके पास इलास्टिक कांस्टेंट है, उनकी जो रिलेशंस निकल के आते हैं एक ही जगह रिलेशन देख लेते हैं। E is equal to two G one plus mu होता है एक, that is equal to three K one minus two mu होता है, that is also equal to nine K G three K plus G होता है, ठीक है। जहां पे ई जो है that is modulus of elasticity, G जो है बल्क मॉडुलस या शेयर मॉडुलस, के जो होता है sorry, uh, this is, uh, shear modulus या मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, के जो होता है आपका वो बल्क मॉडुलस होता है, ठीक है। ये आए कहाँ से, अगर इनकी बात किया जाए तो जब अपन हुक्स लॉ लगाते हो stress is directly proportional to strain, तो प्रोपोर्शनलिटी को हटाने के लिए मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का टर्म आ जाता है, ठीक है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का टर्म आ जाता है। और जब अगर आप, अ, जब shear stress is directly proportional to shear strain की जब अपन बात करने जाते हैं तो इसको हटाते हो जब प्रोपोर्शनलिटी को, तो यहाँ से जी की वैल्यू आ जाती है मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। और जब आप वॉल्यूम जो क्या बोलते हैं वॉल्यूमेट्रिक Strain की अगर अपन बात करने जाते हो तो वॉल्यूमेट्रिक Strain Is directly proportional to the applied force या you can say applied stress pressure होता है। ये नॉर्मली उस कंडीशंस में आते हैं ना जहाँ पे आपके पास में आ, क्या होता है जो आ, जब कोई कंपोनेंट्स होती है और वो कंपोनेंट्स आपका अंडर स्ट्रेस कंडीशंस में होती है, ठीक है। जैसे अपन कह सकते हैं जो प्रेशर लग रहे होते हैं चारों डायरेक्शन से, सर हर एक डायरेक्शन से प्रेशर लग रहे होते हैं, तो हर एक डायरेक्शन से जब प्रेशर लग रहे होते हैं ना तो वहाँ पे ये डेवलप होता है। तो यहाँ से जो के आता है ना, that is equal to your applied pressure upon volumetric strain, तो change in volume upon original volume. और जब प्रेशर होता है वो हमेशा निगेटिव डायरेक्शन में लगता है, इसलिए इसके साथ में निगेटिव टर्म आता है। तो आपके पास में ये देखो तीनों टर्म निकल करके आए हैं और इनके बीच में रिलेशन के लिए जो फार्मूला आपको ये है ना, ये फार्मूले हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप क्वेश्चंस को देखते हैं क्या पूछ रखा है। यहाँ से दोनों क्वेश्चन हो जाएंगे। पहला पूछ रखा है ई और जी का जो रेशियो होगा वो क्या होगा, तो ई अपान जी कर करके देखोगे तो आपके पास में क्या आ जाएगा, टू वन प्लस म्यू आ जाएगा, तो आपका ये पहला बन जाएगा, ठीक है। ये आपका टेंथ नंबर का क्वेश्चन था। अब the relation between E and K, modulus of elasticity, sorry modulus of elasticity and bulk modulus के बीच में रिलेशन पूछ रहा है, तो ये आप देख लो यहाँ पे है E equal to three K one minus two mu, तो E equal to three K one minus two mu, आपके पास में ये दोनों क्वेश्चन बन गए, ठीक है। अब जब ये क्वेश्चंस बन गए, अब आगे देखते हैं और कुछ क्वेश्चंस इसी अप्रोच पे। यहाँ पे देख लो, for an isotropic material the relationship between Young modulus E, shear modulus G and Poisson's ratio. देखो यार सेम क्वेश्चन है, बस उसको घुमा घुमा करके पूछ रहा है। हमने क्या बोल रखा था, E equal to two G one plus mu, ठीक है। जी के टर्म में पूछ रखा है, तो जी इक्वल टू क्या हो जाएगा, E divided by two one plus mu. देख लो कहाँ पे है, तो किसके टर्म में पूछ रखा है, हाँ G is equal to E divide by two mu, इसका भी ए आंसर आ जाएगा। और देखो यार कितने भी exam में पूछा गया, GATE सिविल में भी पूछा गया, प्रोडक्शन में भी पूछा गया, तो ये कई जगह क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। अगर ES में देखोगे तो हज़ार बार ये क्वेश्चन पूछता रहता है, ठीक है। तो आप यहाँ से समझ सकते हो कि कोई भी क्वेश्चन छोटा बड़ा नहीं होता है, ये भी क्वेश्चन नंबर दिला करके जाएगा और जो पीछे क्वेश्चन आप कर रहे थे वो भी आपको नंबर ही दिलाएगा। तो अगर आपको लगता है कि क्वेश्चन आपको थ्योरेटिकल अप्रोच अच्छा है, then आप थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को भी टैकल करो अच्छी तरीके से, और बाकी अगर आप ऐसे साथ में बने रहोगे तो हर क्वेश्चंस का अप्रोच क्या है, उनका कॉन्सेप्ट क्या है, हर क्वेश्चंस के साथ में उसका कॉन्सेप्ट को अपन डिस्कस करते रहेंगे। और इन लेक्चर्स को इसी तरीके से आने वाले टाइम में हर एक सब्जेक्ट के लिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट हैं, हर एक सब्जेक्ट पे अपन क्वेश्चंस को बनाएंगे, ठीक है। सो आप इसी तरीके से जुड़े रहो। अभी आपने ग्यारह ग्यारह नंबर ऑफ क्वेश्चन देख लिया, इसमें आपको ये चीज़ें दिख गई। अब देखो ट्वेल्थ नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करते हैं, ठीक है।
ट्वेल्थ नंबर ऑफ क्वेश्चन, ये भी आपके एलोंगेशंस की बात कर रहा है। टाइम ज़्यादा हो रहा है, आई थिंक आप लोग बोर हो रहे होंगे, बट ऐसा कर सकते हो इस क्वेश्चंस को कुछ आप पार्ट में देखोगे तो आपके लिए ज़्यादा आसान होगा। हाँ, तो इसमें क्या बोल रहा था, figure below shown a steel rod of 25 mm cross sectional area. यहाँ पे क्या बोल रहा है, जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो 25 एम एम स्क्वायर है। It is loaded at 4 point K L M N, ये 4 पॉइंट पे लोड किया जा रहा है के एल एम एन पर, ठीक है। बोल रहा है जो स्टील की मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है ना, ई जो दे रखा है 200 गीगा पास्कल। आगे क्या बोल रखा है, the total change in length of the rod due to loading is what. यहाँ पे क्या बोल रखा है, टोटल चेंज किसमें, लेंथ में कितना होगा। तो देखो यार, ये आपका जो elongation for a composite material के बारे में ये बात किया जाए, you can say composite body के बारे में बात किया जा रहा है। तो देखो ये कितनी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके, अगर ईएस में देखो अभी तक ये क्वेश्चन पूछा ही जा रहा है। और इस बार GATE के exam में 2021 के GATE के exam में मैकेनिकल इंजीनियरिंग के सेट 1 में भी सेम क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। मैकेनिकल 2021 के सेट 1 में इसमें बस ये पूछ रखा था कि किस सेक्शन में मिनिमम लोड लग रहा है, ठीक है। तो अपन इसको भी उस क्वेश्चन को 2021 आपका जो मैकेनिकल का GATE पेपर है वहाँ पे भी देखने को मिला था। तो इस क्वेश्चन को टैकल कैसे करते हैं, इसको अपन समझने की कोशिश करते हैं। बस ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको अपन देख लो, उसके बाद में पार्ट 2 में और आगे वाले टाइम, टाइम पे बहुत सारे क्वेश्चंस देखेंगे। तो इसको अच्छी तरीके से समझो, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, अगर ये समझ में आ जाएगा ना तो आगे कितने भी क्वेश्चन ऐसे आते रहे हर एक क्वेश्चन आप करोगे। इसमें इन्होंने क्या बोल रखा है कि ये पर्टिकुलर सेगमेंट में इन्होंने डिवाइड कर रखा है, जिसमें ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ठीक है। और फर्स्ट पे आपका 100 किलो न्यूटन, 100 न्यूटन का फोर्स टेंसाइल कंडीशन में लगा हुआ है। यहाँ पे आपने देखा इसको इस तरीके से लोड का डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है। और आपको क्या पता है कि जब आपके बॉडी पर एक डायरेक्शन में कई सारे फोर्स लग रहे होंगे तो हर फोर्स की वजह से कुछ ना कुछ इलोंगेशन या कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलेगा। तो उसका जो समेशन होता है, आई मीन जो, अ, सिग्मा एल टोटल जो होगा ना, वो तीनों सेगमेंट में जो हो रहा होगा उसके समेशन के बराबर होगा। मतलब sigma L one, sigma L two, sigma L three. और आपको क्या पता है कि जो सिग्मा होता था, हमने लास्ट क्लास में, आई मीन जो लास्ट, uh, क्वेश्चंस में हमने देखा था, इसमें एलोंगेशन क्या हो रहा था, P one L one divided by A E. देखो क्रॉस सेक्शनल एरिया भी सेम है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी भी सेम है, इसलिए ए ई सभी के लिए कॉमन होगा। P two L two A E, P three L three over A E, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से आपके पास एक, आ, लेकिन आपके पास में पी वन की वैल्यू नहीं है, पी वन निकल जाए तो L one L two L three तो आपके पास में दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको टैकल कैसे करेंगे, इसके एक एक अप्रोच को समझने की कोशिश करते हैं। देखो आपको क्या करना है, पहले एक सेक्शंस को आप उठाओ, एक सेक्शन को उठाओ, इस पर कोई क्रॉस सेक्शन काट लो। हमने माना कि ये आपका एक्स एक्स क्रॉस सेक्शन है, ठीक है। अब ये देखो इस पे लेफ्ट डायरेक्शन में कितना फोर्स लग रहा है। लेफ्ट डायरेक्शन में जितना फोर्स लग रहा होगा इस बॉडी को इक्विलिब्रियम कंडीशन में लाने के लिए उसके राइट डायरेक्शन में उतना ही फोर्स लगेगा। मतलब आपके पास जो फर्स्ट बॉडी है, जो अगर मेथड ऑफ सेक्शन भी लगा लो तो जिसमें फर्स्ट बॉडी है इस पे जो लगने वाला फोर्स है इस डायरेक्शन में आपके पास 10 न्यूटन का लग रहा होगा। तो इसको इक्विलिब्रियम में लाने के लिए इस पे जो इक्वल एंड अपोजिट अमाउंट में फोर्स लग रहा होगा ये भी आपका 10 न्यूटन का लग रहा होगा। दिस इज फर्स्ट वन। और इसकी जो लेंथ है वो 500 mm दिया हुआ है, ठीक है। तो फर्स्ट का काम हो गया। फर्स्ट पे आपको बस इतना देखना, आप ऐसे अगर कर सकते हो तो इसके इस डायरेक्शन में पूरी तरह से ढक दो, इसके इस डायरेक्शन को ना राइट डायरेक्शन में पूरी तरह से कवर कर दो और ये देखो कि लेफ्ट डायरेक्शन में कितना फोर्स लग रहा है। जितना फोर्स लग रहा होगा उतना ही राइट डायरेक्शन में भी लग रहा होगा। इससे ये पहला कॉन्सेप्ट आ जाएगा। अब दूसरे सेगमेंट की बात करें तो दूसरे सेगमेंट की अगर अपन बात करने जाते हैं ना तो इस पर फिर से क्रॉस सेक्शन काटते हैं, इसको फिर से क्रॉस सेक्शन काटते हैं। अब ये देखना है कि ये जो एक्स है ना, ये दूसरा इसके लेफ्ट डायरेक्शन में कितने फोर्स लग रहे हैं। अगर टेंशन में है तो ऐड होगा, कंप्रेशन में है तो सब्सट्रैक्ट होगा। तो दूसरे की अगर अपन बात करें, सेगमेंट वन है, अगर सेकेंड की अगर अपन बात करने जा रहे हैं तो ये देखो इस पे लेफ्ट डायरेक्शन में पॉजिटिव डायरेक्शन में आपका 100 न्यूटन लग रहा है जो कि खींचने की कोशिश करेगा, और 250 न्यूटन का कंप्रेशन में लग रहा है उसको कंप्रेस करने की कोशिश करेगा। तो ये आपके पास 250 न्यूटन, ये पॉजिटिव है, ये आपका निगेटिव है, तो इसका जो समेशन होगा आपका टोटल होगा ये 150 और किस तरफ कंप्रेशन, कंप्रेशन में इसलिए कंप्रेस कर रहा है तो यहाँ पे 150 न्यूटन का फोर्स लग गया, और किस डायरेक्शन में, कंप्रेसिव डायरेक्शन में। तो इसको इक्विलिब्रियम में लाने के लिए इक्वल एंड अपोजिट अमाउंट में जो फोर्स लगेगा दैट इज 125 न्यूटन, सॉरी 150 न्यूटन। ये दो सेगमेंट हो गया। थर्ड सेगमेंट की अगर अपन बात करने जाएं तो थर्ड सेगमेंट जो है देखो, अब या तो इस डायरेक्शन से कर लो या इसी डायरेक्शन से कर लो। तो थर्ड सेगमेंट की अगर अपन बात करने जाएं तो आपका ये जो क्रॉस सेक्शन है ना, अब ये यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। अब या तो राइट देख लो या लेफ्ट देख लो। लेफ्ट देखोगे तो सारे लोड कंसीडर करेंगे और राइट देखोगे तो एक ही लोड होगा और एक ही लोड। अब सोचो राइट साइड में अगर आप देखते हैं तो इधर इसको कवर कर दें तो राइट डायरेक्शन में कितना फोर्स लग रहा है, या फिर अगर आपको देखना है कि लेफ्ट डायरेक्शन से देखते आ रहे हो तो भी अगर आप देखोगे तो ये 100 बाहर की तरफ, 250 अंदर की तरफ, तो ये प्लस ये माइनस, माइनस 150 हो जाएगा, 200 बाहर की तरफ प्लस 50, तो देखो इधर भी 50 उधर भी 50 होगा। मतलब आपको क्या पता चल रहा है कि इस डायरेक्शन में अगर टेंशन में आपके पास 50 न्यूटन का फोर्स लग रहा है तो उसके अपोजिट अमाउंट में भी, अपोजिट डायरेक्शन में भी 50 न्यूटन का फोर्स लगेगा। और इसकी अगर लेंथ की बात करें तो ये 1700 है, ये 5 है, ये 9 है, 4 है, 900 हो जाएगा। तो ये वाला जो होगा ये सेगमेंट 800 mm होगा, ठीक है। तो ये आपके पास में दूसरे वाले पे 800 mm होगा और ये आपका दिया हुआ है दिस इज 400 mm और जो फोर्स लग रहा है 50 न्यूटन, 50 न्यूटन। देखो पहले को आप लेफ्ट डायरेक्शन में कितना फोर्स लग रहा है डायरेक्टली कैलकुलेट कर लो, इक्वल एंड अपोजिट लगेगा। दूसरे में इधर से कैलकुलेट करो या इधर से कैलकुलेट करो, अगर लेफ्ट से करते आ रहे हो तो राइट के सारे कंसीडर को आइसोलेट कर दोगे, इसको कंसीडर नहीं करोगे, लेफ्ट पे जितने फोर्स लग रहे हैं उसको कंसीडर कर लोगे, तो आपको ये 150 150 कंपेरिजन में लग रहा है कि उसको दबाने की कोशिश कर रहा है। और लास्ट सेगमेंट में देखोगे टेंशन, उसके अपोजिट टेंशन, तो टेंशन टेंशन, ठीक है। तो अब देखो आपके पास ये वैल्यूज आ चुकी हैं, P1, P2, P3 की वैल्यू, L1, L2, L3 की वैल्यू है। आपके पास P1 की बात किया जाए तो 100 न्यूटन, L1 की बात किया जाए तो 500 mm है। तो अगर अपन इसको mm में लेकर के चलते हैं कैलकुलेशन आसान होगा, 500 mm है। A की वैल्यू दे रखा है 25 mm स्क्वायर, G की वैल्यू दे रखा है 200 गीगा पास्कल, तो इसको 10 टू दी पावर 3 करोगे तो न्यूटन पर mm स्क्वायर आ जाएगा। तो ये जो आपका सेगमेंट है ये तो कॉमन रहने वाला है सभी के लिए, तो इसको बाहर ही रखते हैं। P2 जो है कंप्रेशन में है तो आपका ये माइनस में होगा, तो आपके पास में यहाँ पे माइनस एक सौ पचास, एल टू जो आपका है एट हंड्रेड एम एम है, ठीक है, और ये जो है आपका ये तो कॉमन ही रहने वाला है सभी के लिए। अब यहाँ पे आपके पास P three that is fifty, L three that is four hundred, ठीक है। अब आपने इसको जब कैलकुलेट करके देखोगे ना तो ये एम एम में वैल्यू आएगी, और जब एम एम को अगर अपन माइक्रोमीटर में यहाँ पूछ रखा है, आपको पता है ये जो वैल्यू है ना, देखो ये 100 है, ये 50 है, इनको 500 के साथ मल्टीप्लाई, इनको 400 के साथ मल्टीप्लाई, और 150 को अकेले 800 के साथ मल्टीप्लाई, मतलब पूरी जो वैल्यू निकल के आ रही होगी निगेटिव में आ रही होगी। तो अब आपको देखना है कि निगेटिव में क्या आ रहा है, तो जब इसको सॉल्व करके अपन देखेंगे ना तो माइनस टेन माइक्रोमीटर, ठीक है, तो माइनस टेन माइक्रोमीटर आ रहा है, मतलब इसका जो ऑप्शन बी होगा वो सही होगा। तो होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। ये क्वेश्चन काफ़ी आसान होते हैं, अगर आप एक बार इसको समझ जाते हो तो काफ़ी आसान होते हैं और हर exam में देखने को मिलते हैं। अगर आप इसको देखो लग रहा होगा कि टाइम लग रहा है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, लेकिन आप डायरेक्टली अगर इसको सॉल्व करोगे ना तो डायरेक्ट क्वेश्चन बनेंगे। बस इधर से आप हाथ को रखते चले जाओ और इस बार लगने वाले जो फोर्स है ना उसको बस कंसिडर करते चले जाओ, डायरेक्शन भी देखते जाओ। टेंशन में है तो पॉजिटिव, कंप्रेशन में है तो निगेटिव। इस तरीके से इस क्वेश्चन को आप इजीली टैकल कर सकते हो। ऑलराइट, सो ट्वेल्थ नंबर का क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन इसी बेस्ड और है, इसको भी देख लेते हैं। इसमें कुछ और पूछ रखा है, ठीक है। देखो सेम क्वेश्चन है, बस इसमें थोड़ा अलग तरीके से क्वेश्चन को बना रखा है। अगर अपन बात करें कि बोल रखा है bar having cross section area of 700 mm square, इसमें क्या बोल रहा है, क्रॉस सेक्शन एरिया जो है 700 एम एम स्क्वायर है, subjected to axial load at a position indicated. इसमें देखो पोजीशन पे लगा हुआ फोर्स लगे हुए हैं, the value of stress in segment Q R. इसमें क्या बोल रखा है, एलोंगेशन ना पूछ करके ना आपसे क्यू और आर के बीच में क्या पूछ रखा है, Stress लगने वाला, इस, इस सेगमेंट पे Stress कितना लगेगा। ये आपका फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये आपका थर्ड है, ठीक है।
तो आपके लिए क्वेश्चन तो और आसान हो गया। इसमें आपको क्या करना है, पहले फर्स्ट वाले सेगमेंट को उठा करके देखेंगे। फर्स्ट सेगमेंट पे कितना लोड लग रहा है, 63, किधर, बाहर की तरफ, 63 बाहर, तो 60 तरफ इस तरफ भी उसको रोकने के लिए कोशिश करेगा, तो इक्वल एंड अपोजिट अमाउंट में 63 किलो न्यूटन, ठीक है। सेगमेंट टू, सेगमेंट टू की जब अगर अपन बात करने जाएंगे तो यहाँ पे आपके पास देखो बाहर की तरफ 63, अंदर की तरफ 35, तो आपके पास में बाहर की तरफ 63 लग रहा है, 63, ठीक है, अंदर की तरफ 35। तो इसका जो टोटल देखोगे तो पॉजिटिव डायरेक्शन में आपके पास ये, ये आपका पॉजिटिव है, ये आपका निगेटिव है, तो टोटल अगर इसकी देखोगे तो पॉजिटिव में आएगा, कितना आएगा, 28 किलो न्यूटन। तो इक्वल एंड अपोजिट अमाउंट 28 किलो न्यूटन। आपको यही तो निकालना था। अब तीसरे को करो ना करो, तीसरे को करने भी जाओगे तो जो थर्ड सेगमेंट है, ये अगर थर्ड है तो इस पे देखो कंप्रेशन में फोर्स लग रहा है 21, इधर से 21, तो इसको रोकने के लिए जो फोर्स लगेगा ये भी 21 किलो न्यूटन। इधर से कैलकुलेट करते आओगे तो भी 21 आना चाहिए, इधर से देखोगे तो भी 21 आएगा। Stress किसमें पूछ रहा है, सेगमेंट 2 में पूछ रहा है। तो सेगमेंट 2 में Stress कितना होगा, सेकेंड में Stress कितना होगा, फोर्स पर यूनिट एरिया होता है, तो आपके पास फोर्स लग रहा है कितना, 28 किलो न्यूटन में लग रहा है, मतलब ten to the power three. Area कितना दे रखा है, 700 एम एम स्क्वायर है, तो आप देखो इसको 4 आ जाएगा, ठीक है, आपके पास में कितना आ जाएगा, 4, और जब 4 आ गया डायरेक्टली देख लो यहाँ पे 4 ऑप्शन किस में आ रहा है, इसमें आ रहा है, और मेगा पास्कल में पूछ रहा है, आप देखो, ठीक है। तो होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे, मतलब GATE के क्वेश्चंस हैं कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं होते हैं, बस आपको एक राइट अप्रोच पता होना चाहिए। अगर वो अप्रोच अगर आप सही से फॉलो करते हो ना तो आपके लिए क्वेश्चन आसान हो जाएंगे। सो I hope ये क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे, ठीक है। अ, एक क्वेश्चन इस पे और देख लेते हैं, उसके बाद इस, ये कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा। जब ये कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा तो आने वाले लेक्चर्स में और अलग-अलग कॉन्सेप्ट को अपन देखेंगे, ठीक है। <clears throat> इसमें क्या बोल रहा है, सेम क्वेश्चन है, आप देखो ये GATE 2016 में अभी लेटेस्ट में आया हुआ, मैकेनिकल के सेट में आया हुआ था क्वेश्चन ये। इसमें क्या पूछ रखा है, बोल लगा a horizontal bar with a constant, uh, cross sectional area is subjected to a loading as shown in the figure. The Young modulus for the section AB and BC. AB के लिए थ्री ई दे रखा है और BC के लिए E दे रखा है respectively. For the deflection at C to be zero, मतलब ये बोल रही है क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि जो डिफ्लेक्शन है वो जीरो हो रहा है। जब डिफ्लेक्शन जीरो हो रहा है मतलब डिफ्लेक्शन एलोंगेशन किसी भी तरीके का नहीं होगा, तो जो आपके पास रेशियो P और F में क्या रेशियो आएगा, ठीक। अब इस क्वेश्चन को अपन देखते हैं, दो सेगमेंट में अलग-अलग अपन डिवाइड करते हैं। इसको मानते हैं सेगमेंट 1, इसको 2।
सेम अप्रोच, आपको करना कुछ नहीं है, बस ये देखना है, ये पहला है, ये आपके पास दूसरा है, ठीक। पहले इधर से शुरू करते हैं। तो इस पे सी पे देखो तो बाहर की तरफ कितना फोर्स लग रहा है, एफ फोर्स लग रहा है। तो बाहर की तरफ एफ फोर्स लग रहा है तो इक्वल एंड अपोजिट अमाउंट में फोर्स एफ लगेगा, ठीक। अब देखो ये प्लस, आ, इसकी जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दे रखा है ई। दूसरे सेगमेंट की बात करें तो इसमें पी जो रखा है वो कंप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ई एफ जो है वो बाहर की तरफ खींच रहा है। मतलब इस पे जो इफेक्ट आएगा टेंशन माइनस कंप्रेशन, अगर पी जो फोर्स लग रहा है वो ज्यादा लग रहा है तो पी माइनस एफ आ जाएगा, और एफ अगर ज्यादा लग रहा है तो एफ माइनस पी आ जाएगा। मतलब इसकी अगर अपन बात करें तो ये है आपके पास, हम पी वाले डायरेक्शन को ही कंसिडर कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो एफ जो है बाहर की तरफ लग रहा है तो ये आपका पी माइनस एफ, और यहाँ पे भी आपके पास पी माइनस एफ लग जाएगा। बोलो ये आपके, और इसकी जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है वो थ्री ई है, लेंथ दोनों का सेम है। लेकिन क्या पूछ रखा है, जो इलोंगेशन जो होगा डेल्टा एल टोटल जो हो रहा है वो जीरो हो रहा है। मतलब इसका जो समेशन फर्स्ट वाले का और दूसरे का that is should be equal to zero. और आपको क्या पता चल रहा है, फर्स्ट वाले पे P माइनस एफ मतलब P L over A E और एल ओवर ए इंटू जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दे रखा है थ्री ई, ठीक है। लेकिन आपको क्या पता चल रहा है, ये कंप्रेशन में फोर्स लग रहे हैं, जब फोर्स कंप्रेशन में लगते हैं तो आपको निगेटिव लेकर के चलना पड़ता है। प्लस ये टेंशन में है तो F into length L over A into E that should be equal to zero. Zero से इधर लेकर के आओगे तो आपको उधर वाली जो वैल्यू है P minus F, length length same है, ई जो है आपका that is here you have three and here F divided by E, तो ई से ई जाएगा, आपके पास में कुछ नहीं बच रहा है। तो यहाँ से अगर अपन देखेंगे तो ये अगर लाइक ई है, ये ई है, तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, आ, P minus F that is equal to three F. तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, P equal to four F, मतलब पी की वैल्यू ज़्यादा हो रही है, तो पी बाई एफ की रेशियो पूछ रखा है that is equal to four. मतलब आपके लिए क्वेश्चन देखो कितना, आ, सेम क्वेश्चन जो हमने पिछले दो तीन क्वेश्चन देखे सेम पैटर्न पे है, बस आपको ये समझना होगा कि इसमें फोर्स लग रहे हैं ना किस तरीके से लग रहा है। एफ को आपने कंसिडर किया टेंशन में तो इक्वल एंड अपोजिट अमाउंट में टेंशन लगेगा, पी कंप्रेशन में तो P minus F, P minus F, summation all the forces that should be equal to zero. तो यहाँ से बोला कि टोटल इलोंगेशन आपका जीरो हो रहा है, तो आपने यहाँ से वैल्यू रखा, यहाँ माइनस इसलिए लिया गया है क्योंकि जब कंप्रेशन में होता है लोड तो माइनस में होता है, टेंशन में होता है तो प्लस में होता है। ये टेंशन में इसलिए प्लस में है, ये कंप्रेशन में इसलिए माइनस में है। तो आपने समेशन इक्वल टू जीरो देखा, यहाँ से आपने इसको बस, अ, सिंप्लीफाई किया तो आपको रेशियो निकल के आ रहा है P divide by F that is equal to four. So I hope आपको लेक्चर समझ में आ रहे होंगे। अगर आपको लेक्चर अच्छे लगते हैं तो आप, अ, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इसी तरीके से सपोर्ट करते रहें। आगे बहुत सारे लेक्चर आपको देखने को मिलेंगे regarding theory of machine, strength of material and thermal subject. So आप बने रहें, आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। Thank you.